हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Magnet Brains Hindi पर। मेरा नाम है अरुण और हम लोग बात कर रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए जो कि गणित विषय पढ़ रहे हैं। और आप सभी को मैं एक बात बता देता हूं कि जो भी आप पढ़ रहे हैं यहां पर आपको पूरी तरह से मुफ्त पढ़ा जा रहा है मैग्नेट ब्रेन्स और Magnet Brains Hindi पर। हिंदी वाले बच्चों के लिए एक अलग सा चैनल बना दिया गया है। आज हम लोग बात करेंगे रैखिक असामिका नाम के अध्याय के बारे में, जो कि कक्षा बारहवीं में भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रखता है, साथ ही साथ कक्षा ग्यारहवीं में भी एक इंपॉर्टेंट रोल रखता है, क्योंकि यहां पर आपको संख्या रेखा पर बहुत सी चीजें निरूपित करनी है और अक्षों पर भी बहुत सी चीजें निरूपित करनी है। इस अध्याय में हम लोग बहुत कुछ डिस्कशन कर चुके हैं, पूरी ncert को हम लोग पढ़ चुके हैं। हम लोग यहां पर एक इस पूरे लेक्चर के अंदर चैप्टर को रिवाइज करने की कोशिश करेंगे, इसीलिए कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में आज मैं आप लोगों के सामने बात करने वाला हूं रैखिक असामिकाओं के बारे में, जो कि आपकी किताब का अध्याय नंबर छह है। चलिए शुरुआत करते हैं अध्याय नंबर छह की और बात करते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या दिया गया है और हम किस तरह से रैखिक असामिकाओं का हल करते हैं। तो सबसे पहले असमिका होती क्या है? तो जैसे मैं कहता हूं कि मेरी हाइट मेरे दोस्त की हाइट से ज्यादा है, तो ये एक असमिका है। यदि मैं कहता हूं कि ए बी से बड़ा है तो ये एक असमिका है। लेकिन गणित विषय में और आपके दैनिक जीवन की असमिकाओं में अंतर होता है। जब आप दैनिक जीवन की असमिकाएं लेते हैं तो आप सारी चीजों को धनात्मक लेते हैं। दस रुपए बीस रुपए से छोटे, मतलब दस रुपए का मान बीस रुपए के मान से छोटा होगा। ए की हाइट बी की हाइट से छोटी है, ये जितनी भी चीजें हैं ये सभी धनात्मक क्वांटिटियां हैं। लेकिन गणित में अपन जब बात करते हैं तो संख्याएं ऋणात्मक भी आ जाती है। तो चलिए छोटे-छोटे कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में बात कर लेते हैं। पहला कॉन्सेप्ट आपको यह पता होना चाहिए कि जो भी धनात्मक संख्या है, एक धनात्मक संख्या दूसरी धनात्मक संख्या से बड़ी होती है, है ना, ऐसा अपन लिखते हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट यह है कि ऋणात्मक संख्याओं में इसका उल्टा हो जाता है कि माइनस चार जो है वो माइनस पांच से बड़ा है। सबसे बेसिक सी असमिका जो होती है वो ये होती है जहां पर आपके सामने दो चीजें होती है जो मैं फटाफट फटाफट आपको रिवाइज कर देता हूं। एक कहा जाता है कि ए शून्य से बड़ा है, दूसरा ए शून्य से छोटा है। जहां पर ए जो है, जितने भी ए के बारे में मैं बात करूंगा, ए जो होंगे वो वास्तविक संख्या होंगे। यहां पर हम लोग असमिकाओं के बारे में बात कर रहे हैं। कोई भी असमिका वास्तविक संख्या में यदि बात करें, अगर जीरो से बड़ी है या जीरो से छोटी है। दूसरा कॉन्सेप्ट यह हो सकता है कि ए जीरो से बड़ी या जीरो के बराबर हो सकती है, या ए जीरो से छोटी या जीरो के बराबर हो सकती है। सबसे बेसिक सी असमिका यही है।
जैसे पांच शून्य से बड़ा है, माइनस पांच शून्य से छोटा है, यह कहानी पूरी तरह से सत्य है। अगर मैं कहता हूं पांच शून्य से बड़ा है, माइनस पांच शून्य से छोटा है, पांच शून्य के बड़ा या बराबर है और माइनस पांच शून्य से छोटा या बराबर है, यह कहना कोई गलत नहीं है। इस असमीका और इस असमीका और इन असमिकाओं में अंतर डेफिनेटली छोटा सा है, जिसको हमें यहां पर समझने की आवश्यकता है। यदि ऐसा कहा जाता है कि ए बी से बड़ा है, मतलब ए बी के बराबर नहीं हो सकता। जैसे अगर मैं यहां पर यह कहना चाहूं कि जीरो जीरो से बड़ा है, जीरो जीरो से छोटा है, जीरो जीरो के बराबर या बड़ा है, जीरो जीरो से छोटा या बड़ा है, तो इन चारों में से कौन से स्टेटमेंट सही होंगे? ये तो चारों सही है। इन चारों में से कौन से सही होंगे ये बताइए फटाफट। तो जब हम ऐसा लिखते हैं ना कि ए बी से बड़ा है, इसका मतलब ये होता है कि ए कभी भी बी के बराबर नहीं हो सकता। तो यदि मैं ए को जीरो से बराबर लिखता हूं तो यह कहानी पूरी तरह से गलत है। जीरो से थोड़ा सा छोटा होना चाहिए, जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। लेकिन जब मैं ये लिखता हूं ना कि ए जो है वो शून्य से बड़ा या शून्य के बराबर है, तो इसके दो मतलब निकलते हैं। इसका एक मतलब निकलता है कि ए शून्य के बराबर हो जाए या फिर ए जो है वो शून्य हो जाए, दोनों चीजें चलेगी। मतलब यहां पर शून्य शून्य से बड़ा या शून्य के बराबर है यह सही है, शून्य शून्य से छोटा या शून्य के बराबर है यह भी सही है। इन दोनों में और इसमें थोड़ा सा जो अंतर है वो ये है कि ये जो पॉइंट है जहां पर हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, ये यहां इंक्लूड होता है, यहां होता है, लेकिन यहां पर इसका इसको हम नहीं लेते हैं। तो इसे अपन फटाफट अगर समराइज करें तो अपन ऐसा लिख सकते हैं कि हमारे सामने चार तरह की असमिकाएं होती है कि ए बी से बड़ा है या फिर ए बी से छोटा है। इसमें कभी भी आप ए बी के बराबर नहीं बोल सकते। लेकिन अगर मैं ऐसा कहता हूं कि ए बी से बड़ा या बराबर है तो इसके दो मतलब निकल सकते हैं। अगर ए बी के बराबर हुआ तो भी और ए बी से बड़ा हुआ तो भी ये असमिका सत्य रहेगी। लेकिन अगर मैं यहां ऐसा कहना चाहता हूं कि ए बी से छोटा है तब भी इसके दो मतलब निकलते हैं और ऐसा होता है। क्या यह बात क्लियर है? चलिए ठीक है। चलिए एक छोटा सा फिर एक छोटा सा यहीं पर आपसे सवाल पूछता हूं। यदि आपसे कहा जाए कि ए जो है वो बी से बड़ा है एवं ए बी से छोटा है, बताइए ए के क्या क्या मान हो सकते हैं। तो ऐसा कोई ए है जो संभव है कि वो बी से बड़ा भी हो और बी से छोटा भी हो? नहीं, तो ऐसा संभव नहीं है, है ना। ऐसा संभव है क्या? नहीं है। ठीक है, अगर मैं यहां पर कहना चाहूं कि ए बी से बड़ा या बराबर है एवं ए बी से छोटा या बराबर है, तो क्या ऐसा संभव है? हां संभव है। देखो पहले वाले का मतलब है या तो ए बी के बराबर है या ए बी से बड़ा है, दूसरे वाले का मतलब है या तो ए बी के बराबर है या बी से छोटा है। अगर इन दोनों से मान देखोगे तो एक चीज निकल के आ जाएगी कि ए बी के बराबर है। ए बी के बराबर इसे भी संतुष्ट करता है और इसे भी संतुष्ट करता है। That is the case. Done है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, फिर बात करते हैं असमीका की और असमीका के हल के बारे में। अब असमीका के हल से हम क्या समझते हैं और किस तरह से चीजें हमारे सामने पूछी जा सकती है। देखिए ये होती है असमीका जहां पर एक चीज दूसरे के समान ना हो। अब फटाफट बताना यार, मैं आपसे सामने एक छोटा सवाल रखता हूं। प्रश्न है कि x जो है वो पांच से बड़ा है, तो आप x का क्या-क्या मान ले सकते हैं। ठीक है, अब आपके सामने x जो है वो क्या-क्या हो सकता है जब वो पांच से बड़ा हो, और मैं आपके सामने x के विकल्प रख रहा हूं। पहला केस कि यदि x एक प्राकृत संख्या है, अगर x एक प्राकृत संख्या है तो ऐसी कितनी प्राकृत संख्या है जो पांच से बड़ी है? तो सर ऐसी प्राकृत संख्याओं में x का जो मान आएगा वो छह आएगा, सात आएगा, आठ आएगा, नौ आएगा, ऐसे लेकर हम अनंत तक चले जाएंगे। इसे आप समुच्चय निर्माण विधि में भी लिख सकते हैं कि एक x है जहां पर x एक प्राकृत संख्या है और x पांच से बड़ा है, यह भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब जब ऐसा हम हल लिखते हैं, जब प्राकृत संख्याएं लिखते हैं, तो ऐसा एक समुच्चय बनता है जिसमें अलग-अलग अवयव होते हैं। और यदि यहां पर इस प्रश्न को चेंज कर दिया जाता, बोला जाता कि x जो है एक वास्तविक संख्या है, तब आपके सामने जवाब क्या होता? तब आप प्रयोग करते अंतराल का। किसका प्रयोग करते? अंतराल का। अब अंतराल क्या कहते हैं कि यदि x पांच से बड़ा हो, यदि x पांच से बड़ा हो तो x का जो मान है वो पांच से लेकर अनंत तक कुछ भी लिया जा सकता है। और इसमें पांच दशमलव एक भी है, पांच दशमलव जीरो जीरो एक भी है, यहां कहीं नहीं था ऐसा कुछ। यहां पहली संख्या छह मिली, यहां पांच के तुरंत बाद जितनी भी संख्या है वो सारी अनंत तक। यहां पर आपको अंतराल को रिवाइज करना और भी जरूरी है।
ठीक है, अपन एक बार फटाफट फटाफट अंतराल को रिवाइज कर लेते हैं, है ना। यदि आपसे कहा जाए वन बाय वन, एक तो होता है खुला अंतराल, जिसका मतलब होता है कि यदि x किसी a संख्या से बड़ा और b संख्या से छोटा है तो x का मान a से लेकर b लिखा जाता है, जिसे अपन खुला अंतराल कहते हैं। क्या कहते हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है, इसका मतलब क्या है। अब इस प्रश्न में x पांच से बड़ा था, छोटा किससे था, किसी से नहीं, तो मैं कहूंगा कि x जो है वो a से बड़ा है, मतलब कहीं भी जा सकता है। इसके छोटे छोटे पार्ट ऐसे हो सकते हैं कि यदि x जो है वो a से बड़ा है तो इसका मतलब x जो होगा वो a से लेकर अनंत होगा। यदि x जो है वो b से छोटा है तो इसका मतलब x जो है वो माइनस अनंत से लेकर b तक कुछ भी हो सकता है। अब यहीं पर अगर मैं दूसरा केस लिखना चाहूं, दूसरा केस मतलब बंद अंतराल। बंद अंतराल का मतलब है इस केस में जो आपने केस किया, जो जो यहां x के मान लिखे उसमें a से लेके b तक के सारे मान तो थे, लेकिन ना तो a था ना b था। अब ऐसा एक केस जिसमें a भी हो और b भी हो, इस वाले केस को हम निरूपित करते हैं ऐसे, a से लेकर b तक, ठीक। और अगर ऐसा यहां लिखा हो सिर्फ सिर्फ कि x जो है वो a से बड़ा या उसके बराबर है, तो अपन लिख सकते हैं a से लेकर अनंत, ठीक है। और अगर x जो है वो b से छोटा हो या उसके बराबर हो तो अपन लिख सकते हैं x ऋण अनंत से लेकर b तक जाएगा। तो जब खुले अंतराल का प्रयोग होता है तो हम ये वाले ब्रैकेट का प्रयोग करते हैं, बंद अंतराल में छोटे ब्रैकेट का प्रयोग करते हैं। मंझले कोष्टक का प्रयोग हम तभी करते हैं जब हमें डिस्क्रीट एलिमेंट लिखने हो, मतलब अलग अलग अवयव लिखने हो। यहाँ छह और सात के बीच में कुछ नहीं है, यहाँ तो बहुत सारी संख्याएं पांच और अनंत के बीच में, ठीक है। हाँ, अनंत पर और ऋण अनंत पर हमेशा खुला अंतराल ही आता है, माइनस अनंत और अनंत पर। आप इसे कभी भी ऐसा नहीं लिख सकते, गलत है, और ऐसा भी लिखना गलत है। भले ही वो कोई से भी अंतराल में हो, भले ये वाले में हो तो भी खुला आएगा, ये वाले में होगा तो भी यहां खुला ही आएगा, क्योंकि कोई भी संख्या अनंत के बराबर नहीं हो सकती, अनंत का कोई अंत नहीं है। चलिए, तो ऐसे दो छोटे छोटे केस है, बाकी तीसरा वाला जो केस है वो इन दोनों का मिक्सचर है। अगर यहां खुला आएगा तो अपन यहां खुला लगा देंगे, अगर यहां खुला आएगा तो अपन यहां खुला लगा देंगे, दैट इज द केस. खैर, ये एक सवाल था, ठीक है। अगर इसी में आपको बोला जाए कि चलो एक और सवाल करते हैं, उदाहरण उसका ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक x है जो तीन से बड़ा है और पांच से छोटा है, तो इसको आप कैसे लिखोगे कि सर x में तीन पर बंद अंतराल है तो तीन और पांच पर खुला है तो पांच पर खुला, कुछ इस तरह से।
चलिए, ये हुआ असमिकाओं का हल। मतलब एक तरह से हम असमिकाओं को अंतराल से हल करते हैं, लेकिन लेकिन दिक्कत की बात यह है कि हमेशा असमिकाएँ x के रूप में नहीं हो सकती। कुछ असमिकाएँ अलग-अलग रूप में भी होती है। जैसे सबसे पहला जो केस है अपन कर रहे हैं, अपन जितने भी x के बारे में बात करेंगे वो सारे के सारे वास्तविक संख्या होंगे, है ना, ध्यान रखना इस बात का। केस नंबर वन, यदि आपको ऐसा बोला जाए x का जो वर्ग है, पहली बात यह बात ध्यान रखना कि यह सदैव जीरो या जीरो से बड़ा रहता है। किसी भी वास्तविक संख्या का जो वर्ग है वो जीरो या जीरो से बड़ा रहता है सदैव, ठीक है। ये जीरो कब हो सकता है? जब x बराबर जीरो हो, अन्यथा ये शून्य या शून्य से बड़ा ही रहेगा, ठीक है क्या? ठीक है, ओके। दूसरा भाग, मतलब और भी बहुत सारे आने आने वाले, ऐसा कुछ नहीं है, पर अपन धीरे धीरे उनको समझने की कोशिश करेंगे। डन है? अच्छा, अगर ऐसा कहा जाए कि x का जो वर्ग या x जो है, x का जो वर्ग है वो किसी संख्या ऋण दो से बड़ा है, ऐसा कुछ कह दिया जाए मान लीजिए, तो क्या यह सदैव सत्य है? हाँ, अगर ऐसा कहे ना कि x का वर्ग जीरो से बड़ा है, तो यहां x का मतलब कोई भी वास्तविक संख्या आप ले लो, क्योंकि हर वास्तविक संख्या का जो वर्ग है वो जीरो से बड़ा है। अगर यहां कहे कि x का वर्ग जो है वो माइनस दो से बड़ा है, तो x का वर्ग किसी भी संख्या का वर्ग अगर माइनस दो से, ये वर्ग वाली असमिका है ना, धीरे धीरे अपन सारी चीजें डिस्कस करेंगे। X का वर्ग माइनस दो से बड़ा है तो चूंकि किसी भी वास्तविक संख्या का वर्ग जीरो से बड़ा होता है तो माइनस दो तो जीरो से छोटा है, तो ये संख्या भी हमेशा बड़ी रहेगी। क्लियर है क्या? तो मैं यहां पर कह सकता हूं कि चूंकि x का वर्ग जीरो से बड़ा है तो माइनस दो से भी बड़ा रहेगा हमेशा, ठीक है। अगर तीसरी बात, मतलब चूंकि देखो सूत्र तो बहुत सारे इसमें, बस मेन मेन मुद्दे की बात कर लेते हैं। अगर ऐसा लिखा जाए तो इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि x जो है वो शून्य है। ऐसा क्यों? क्योंकि किसी भी वास्तविक संख्या का वर्ग आपको लिखा है या तो जीरो हो या जीरो से छोटा हो, यह संभव नहीं है। सिर्फ जीरो हो सकता है, जीरो से छोटा नहीं हो सकता, ठीक है। चौ, चौथा केस, अगर आपको यह कहा जाए कि x का वर्ग जीरो से छोटा है तो यह असंभव है।
किसी भी वास्तविक संख्या का वर्ग जीरो से छोटा नहीं हो सकता। क्लियर है क्या? क्लियर है। पांचवा केस अगर ऐसा कहे कि किसी भी वास्तविक संख्या का जो वर्ग है वो जीरो से बड़ा है, तो अपन कहेंगे ऐसा संभव है। ऐसा सारी वास्तविक संख्याओं के लिए संभव है, सिर्फ और सिर्फ जीरो को छोड़ देना। जीरो को क्यों छोड़ना है? क्योंकि जीरो को छोड़ने से जीरो का जो वर्ग है वो जीरो आता था, बराबर वाला केस अपन ने यहां से हटा दिया। ये कुछ कुछ छोटी छोटी बातें जो हमें पता है। चलिए ठीक है। अब दूसरा एक और मतलब कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको यहां याद रखने असमिकाओं को हल करते समय, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जैसे मान लीजिए यदि x नाम की संख्या y नाम की संख्या से बड़ी है। अच्छा, यहां अगर एक और कॉन्सेप्ट आता जो कि ज्यादा जरूरी है कि x का वर्ग यदि किसी a नाम की संख्या से बड़ा है, यहां पर a एक धनात्मक संख्या है, तब क्या होता? तो इसे अपन हल करने की कोशिश करेंगे आने वाले समय में। मतलब यहां पर इसके लिए अपन प्रयोग करते हैं एक स्पेशल केस का, मतलब इसके पहले गुणनखंड करेंगे उसके बाद हल करेंगे, जिसे वेवी वक्र विधि, वेवी कर्व विधि कहा जाता है, जो देखेंगे आने वाले समय में, ठीक है। अगर x y से बड़ा है, अगर आप दोनों साइड कोई एक k नाम की संख्या जोड़ने की कोशिश करते हैं, जैसे आपने कहा कि यार ये k नाम की संख्या एक, मैं इसे जोड़ देता हूं, यहां पर आप जोड़ सकते हैं, असमिका को फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हां, अगर आप यहां इसको घटा भी देते हैं ना तो भी इसको फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए आपसे कहा जाए कि x या 5 जो है वो 2 से बड़ा है, अगर आप दोनों जगह 3 3 जोड़ देंगे तो क्या ये 8 5 से बड़ा रहेगा? बात सही है। अगर आप दोनों जगह मान लीजिए 10 10 घटा देते हैं यहां पर, तो 10 घटाने से ये तो माइनस पांच आएगा और ये माइनस आठ आएगा। बात फिर भी सही है कि माइनस पांच माइनस आठ से बड़ा है। दूसरी बात जो ज्यादा जरूरी है, दूसरी बात ज्यादा जरूरी है कि यदि x y से बड़ा है तो आप दोनों साइड अशून्य संख्या से गुणा कर सकते हैं, ठीक है। आप क्या एक संख्या से गुणा कर रहे हैं, यदि k नाम की एक संख्या है जो कि शून्य नहीं है, असमिका में आप शून्य से गुणा दोनों साइड नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा है तो आप इसके इस केस में आपके सामने दो केसेस हो सकते हैं कि या तो k एक धनात्मक संख्या होगी या k एक ऋणात्मक संख्या होगी। शून्य नहीं है तो दो ही केस हो सकते हैं। अगर k एक धनात्मक संख्या है तो इस असमिका को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर यदि k एक ऋणात्मक संख्या है तो ये असमिका जो है इसका चिन्ह बदल जाएगा।
जैसे उदाहरण के लिए यहीं पर देख लो, आठ पांच से बड़ा था, अगर दोनों साइड माइनस पांच का गुणा करोगे, माइनस एक का गुणा करोगे तो माइनस आठ माइनस पांच से छोटा हो जाएगा। और दो तीन उदाहरण चाहो तो ले लो। जैसे दो जो है वो तीन से छोटा है, आप दोनों साइड दस दस का गुणा कर दीजिए तो माइनस या बीस जो है वो तीस से छोटा रहेगा। अगर आप माइनस दस का गुणा करोगे तो माइनस बीस माइनस तीस से बड़ा रहेगा। ये कहानी भी सत्य है। तो ध्यान इस चीज का बहुत ज्यादा रखना है यहां पर। क्लियर है क्या? इतना भी क्लियर है? डन है? ओके। दूसरा मतलब और भी कुछ बहुत सारे पॉइंट्स है यार जिनको आपको ध्यान रखना है, वन बाय वन सारे दिखा रहा हूं, इसे लिख लीजिए फटाफट फटाफट। ठीक, ये वर्ग वाली असम मतलब असमिका तो बहुत तरह की है, अपन और क्या क्या सोच सकते हैं यहां पर, अपन उसके बारे में बातें कर लेते हैं। ठीक है, ऐसा कुछ चलेगा। चलिए, अगर आपको ऐसा दिया हो, ठीक है, जैसे वन बाय ए अगर वन बाय बी से बड़ा हो तो आप इसको उल्टा नहीं कर सकते। ठीक है, आप इसको ऐसे नहीं कह सकते कि वन बाय ए जो है वो वन बाय बी से छोटा होगा। मतलब बेसिकली आप इसको ऐसा नहीं लिख सकते कि मैं उल्टा करके आ, ए जो है वो बी से बड़ा लिख दूं, ये गलत है, ये जो है वो गलत है। अब इसके मैं आपको चार पांच उदाहरण दे देता हूं। ठीक है, ना ही आप ये भी लिख सकते हैं हमेशा कि ए बी से छोटा है, ये भी गलत है। बहुत सी समस्याएं हैं इसमें। ठीक है, दोनों गलत है। तो फिर देखो, उदाहरण के लिए मैंने कहा आपसे कि पहला उदाहरण लेते हैं कि एक बटा पांच जो है वो एक बटा दस से बड़ा है। ठीक है, ऐसा है। तो चूंकि आप जानते हैं कि यहां पर दस जो है वो पांच से बड़ा है, तो सर वो बाद वाली कहानी तो सही हो गई ना कि बी जो है वो ए से बड़ा है, बात तो सही है, ये वाली कहानी सही हो गई है ना। एक बटा पांच एक बटा दस से बड़ा है तो पांच जो है वो दस से बड़ा है, ये बात सत्य है। परंतु यदि यहां पर ऐसा होता कि एक बटा पांच जो है वो एक बटा सौ के ऋणात्मक से बड़ा है, या इसको अपन ऐसा लिख देते एक बटा माइनस हंड्रेड, तो क्या आप लिखते कि पांच जो है वो माइनस हंड्रेड से बड़ा है या छोटा है? गलत बात हो जाती। तो निर्भर करता है कि ए और बी के चिन्ह क्या है। माइनस सौ छोटा रहेगा पांच से, दस जरूर पांच से बड़ा है, लेकिन यहां तो ये बात गलत है। तो यहां तो ये वाली बात सही हो गई कि पांच जो है वो माइनस दस से बड़ा है। तो आप कभी इसको सही कह रहे हो, कभी इसको सही कह रहे हो, ये वाले केस में ये सही है, ये वाले केस में ये सही है।
तो हम श्योर नहीं हो सकते जब तक कि हमें ए और बी के चिन्ह के बारे में नहीं पता हो। तो ऐसी असमिका को हल कैसे करेंगे? हम इन दोनों को एक साइड लेकर आएंगे, ऐसा माइनस ऐसा, और इसे फिर हल करने की कोशिश करेंगे। कैसे हल करेंगे वो बात की बात है, लेकिन हम इन दोनों को एक साइड लेकर आएंगे और शून्य से बड़ी बनाने की कोशिश करेंगे। डन है, डन है। नाउ अब थोड़ा सा कॉन्सेप्ट और भी है, वो है मापांक वाली असमिका। मापांक असामिका। मापांक का मतलब क्या होता है? मापांक अगर मैं लिखता हूं मापांक x या मापांक a, तो इसका मतलब होता है जो a नाम के बिंदु है उसकी शून्य कॉमा शून्य से दूरी कितनी है। और अगर अपन सिर्फ एक चर के बारे में बात करते हैं तो इसका मतलब है, जैसे मान लीजिए मैंने लिखा मापांक x बराबर a, तो इसका मतलब है x अक्ष है अपना, ठीक है, x अक्ष जो है उसकी उस पर एक बिंदु है जिसकी शून्य से जो दूरी है वो a के बराबर है। अब शून्य से दूरी, जैसे मान लीजिए यहां पर एक बिंदु है जिसकी दूरी यहां से यहां a के बराबर है, तो जरूरी नहीं है बिंदु इधर हो, ये बिंदु इधर भी हो सकता है जिसकी दूरी a के बराबर हो। तो अगर कोई बिंदु शून्य से उस साइड, क्योंकि शून्य से इधर की दिशा धनात्मक होती है, इधर की दिशा ऋणात्मक होती है, तो शून्य से आगे अगर a इकाई चला जाएगा तो ये बिंदु a आ जाएगा, लेकिन शून्य से इधर इधर जाएगा तो ये माइनस ए आ जाएगा। तो कुल मिला की बात यह है कि अगर ऐसा दिया जाए तो x का मतलब प्लस और माइनस ए होगा। पहली बात कितनी, x बराबर प्लस माइनस ए, लेकिन ये असमिका नहीं है, ये तो समीका है, मतलब बराबर का चिन्ह है। असमिका कैसे बनी तो मैं बताता हूं कैसे बनी। देखिए, यदि आपसे कहा जाए कि मापांक x जो है वो धनात्मक है या शून्य है, तो ये बात सदैव सही है। ये हमें हर वास्तविक संख्या के लिए सही है। क्यों हर वास्तविक संख्या के लिए सही है? क्योंकि किसी भी वास्तविक संख्या की अगर आप शून्य कॉमा या शून्य से दूरी निकालोगे तो वो सदैव धनात्मक आएगी, है ना। दूरी धनात्मक ही आती, मापांक हमेशा धनात्मक चीज देता है, अपन ये डिस्कस कर चुके हैं। अगर ऐसा लिखा जाए तो सीधी सीधी बात है, ये पॉसिबल नहीं है, असंभव है। ऐसा कुछ ठीक है। अगर मापांक x आपको दिया जाए किसी संख्या a से बड़ा या उससे छोटा, ये इंपॉर्टेंट बात है, है ना। अगर मापांक x किसी a संख्या से बड़ा दिया जाए तब जो केस होगा वो कुछ ऐसा होगा, ध्यान से देखो, ये शून्य है, ये a है, ये माइनस ए है। अब ऐसे सारे x बताओ जिनका मापांक x a के बराबर है, क्योंकि यहां बराबर का चिन्ह है तो ये वाले a है सर। हाँ, अब ऐसे x जिनका मापांक a से ज्यादा होना चाहिए, तो a से ज्यादा होना चाहिए तो संख्याएं इधर की साइड होनी चाहिए या फिर इधर की साइड होने चाहिए। यहां पर आप खड़े हो, यह है शून्य, यहां से ये दूरी a है तो a से ज्यादा दूरी इधर होगी या फिर इधर होगी। तो ये जो x है ना, इसके लिए लिखा जाता है कि ये यहां से कहां तक, माइनस अनंत से लेकर माइनस ए हो सकता है या फिर यूनियन ए से लेकर अनंत हो सकता है। यूनियन का मतलब या तो ये वाला भाग हो जाए या फिर ये वाला भाग हो जाए। जैसे मान लीजिए एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं, आपसे कहा जाए कि मापांक x जो है वो दो या दो से बड़ा है, तो ऐसे कितने x हैं जो दो या दो से बड़े हैं? तो बहुत सारे x हैं। माइनस अनंत से लेकर माइनस दो यूनियन दो से लेकर अनंत, ठीक, सेम तरीका। अगर कहा जाए कुछ ऐसा कि मापांक x जो है वो किसी संख्या a से छोटे या a के बराबर है, तो यहां पर x जो होगा वो माइनस ए से a तक होगा। सीधी सीधी बात है, क्योंकि ऐसी संख्याएं जिनका मापांक a या a से छोटे हैं वो इसी अंतराल के बीच में आकर बैठे हैं, तो माइनस ए से a, ये याद रखना है हमें कुछ कुछ चीजें। डन है क्या? फटाफट नोट कर लीजिए, अपन अगले के बारे में बात कर लेते हैं। अगला एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो यहां आपको आवश्यकता पड़ेगी। यदि आपको कहा जाए कि मापांक x जो है वो a से बड़ा या a के बराबर और b से छोटा या b के बराबर है, तब आपको कुछ नहीं करना। देखो x जो है वो माइनस बी से माइनस ए यूनियन ए से लेकर बी होना चाहिए, बस। कितना? माइनस ए से माइनस बी यूनियन ए से लेकर बी। ये चीजें आपको याद रखनी है, फटाफट फटाफट नोट कर लीजिए। ओके डन। तो आगे बढ़ते हैं अपन। अब है कॉन्सेप्ट यार, ये मतलब जो मैंने आपको बताया ना, हो सकता है ऐसे सवाल आपको जो हमने पढ़ा अभी वो सवाल ncert में तो नहीं है ज्यादा, लेकिन एग्जाम्पलर में ऐसे सवाल मिल सकते हैं, इसीलिए अपन ने इस चीज को डिस्कस कर लिया।
एक चर वाली रेखिक असमिका के हल का संख्या रेखा पर निरूपण। अब एक चर वाली रेखिक असमिका का संख्या रेखा पर निरूपण का मतलब है एक चर होना मतलब x जो है सिर्फ x होना, y नहीं होना। ऐसा हो सकता है कि x किसी a संख्या से बड़ा हो, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि x किसी a संख्या से छोटा हो, हो सकता है। A कोई भी एक वास्तविक संख्या, a की जगह आप 5, 10, 15, 20 मान सकते हैं। तीसरा केस ऐसा हो सकता है कि x जो है वो किसी a संख्या के बराबर हो। चौथा केस हो सकता है कि x जो है वो किसी a संख्या से छोटा या उसके बराबर हो। ठीक है, पहले इन चारों को डिस्कस कर लेते हैं कि ये चारों कैसे बनाए जाएंगे। सबसे पहले a नाम का बिंदु खोजिए जहां पर भी, जैसे जैसे मान लीजिए यहां 10 है तो अपन 10 देखेंगे। अपन ने देखा a यहां पर, तो a यहां पर है, यहां पर भी a है। संख्या रेखा पर कैसे निरूपण करते हैं काफी जरूरी है, क्योंकि इसके बिना आप बहुत सारे सवाल हल नहीं कर पाओगे। यहां पर भी a है और यहां पर भी a है। ठीक है, ये संख्या रेखा कहां तक जा रही है? यहां तो अनंत तक जा रही है और यहां पर भी ऋण अनंत तक जा रही है। बाकी सब में भी सेम चीज हो रही है। आपको बोला जाए कि a से बड़ा होना, a से बड़ा होना मतलब a नहीं होना, तो इसे अपन ऐसा निरूपित करते हैं। A से बड़ी संख्या है जिसमें a को कैलकुलेट नहीं करना है, a से छोटी संख्या है जिसमें a को कैलकुलेट नहीं करना है। यहां ऋण अनंत तक जा सकती है संख्या रेखा कहीं तक भी। दूसरा केस, a से बड़ा या a के बराबर होना, ये अनंत है, ये ऋण अनंत है, तो ये वाला केस a के बराबर होने वाला केस अपन कैलकुलेट कर लेंगे ऐसे। दूसरा केस, ये ऋण अनंत होना और ये अनंत होना, और यहां पर a से छोटा या a के बराबर वाले केस को अपन ऐसे काउंट कर सकते हैं। डन डन, ठीक है क्या? देख लो फटाफट। अगले चार पर और बढ़ जाते हैं, छोटे छोटे सवाल यार, ज्यादा कुछ बड़े नहीं है वैसे, ठीक है। आ, अगले चार नहीं, अब तो कम ही बचे हुए हैं। देखो, अगर ऐसा कहा जाए छठा केस या पांचवा कि x जो है वो a और b के मध्य है। छठा केस, x जो है वो a से बड़ा है लेकिन b से छोटा है, ठीक है। सातवां केस, x जो है वो a से छोटा लेकिन b के बराबर है। और आठवां केस, x जो है वो a और b दोनों के बीच में स्थित है और दोनों के बराबर भी हो सकता है। यह वही संख्या रेखा है जिसे आप अभी तक देखते हुए आ रहे हैं, इसमें चिंता की कोई बात नहीं है। A और B आपको पहचानना आना चाहिए, कहीं पर भी कोई दो बिंदु होंगे, ठीक है। ये कहां तक जा रही है? ऋण अनंत तक, ये भी ऋण अनंत तक, ये भी ऋण अनंत तक और ये भी ऋण अनंत तक। अगेन अनंत, डन, ओके। अपन ने सबसे पहले ए और बी को पहचाने। अब सबके लिए ए और बी एक जैसे ही ले लेते हैं। जैसे यहां पर ए है, यहां पर भी ए है, ये ए है और ये भी ए है, ये बी है, ये बी है, ये भी बी है और ये भी बी है। अब देखो पहले केस में आपको बोला है कि ए और बी के मध्य होना चाहिए, मतलब ना तो ए ना बी, तो ऐसा ठीक, ए और बी को नहीं लिया, चाहो तो ए और बी के ऊपर क्रॉस लगा दो। दूसरे केस में आपको बोला है ए के बराबर ले सकते हो, तो ए वाले गोले को डार्क कर देना और बी वाले गोले को छोड़ देना, इसको यहां ऐसे क्रॉस भी लगा सकते हो। तीसरा, ए से बड़ा लेना है लेकिन बी के बराबर भी हो सकता है, तो ऐसा कुछ, ठीक है। चौथा, ए से बड़ा या बराबर, बी से बड़ा या बराबर, तो ऐसा कुछ। और यहां पर सदैव एक चीज का ध्यान रखना कि x जो है वो या a जो है वो b से छोटा है। तो इस तरह से संख्या रेखा के चार निरूपण और हो सकते हैं। डन है। संख्या रेखा पर इनको निरूपित करेंगे, जब हम असमीकाओं को हल करेंगे तो हमें मजा आएगा, जब हम एक से ज्यादा सवाल हल करेंगे। फटाफट इसे नोट कर सकते हैं। हम लोग बढ़ते हैं अगले कॉन्सेप्ट पर, जो कि थोड़ा प्यारा सा है। रैखिक असमिका के हल का आरेखीय निरूपण क्या होता है। अब रैखिक असामिकाएँ अभी अपन ने देख ली संख्या रेखा पर बनाना, तो रैखिक असमिका मतलब देखिए हम लोग एक चर से ऊपर बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब दो चर वाली रैखिक असामिकाएँ। अब दो चर वाली रैखिक असामिकाएँ क्या होती है? ऐसी रेखाएं, मतलब ऐसी रेखा, सरल रेखा का समीकरण आप जानते हैं a x plus b x plus c बराबर जीरो, उसमें a a x plus b y plus c बराबर जीरो, वहां पर एक्स और वाई दो चर होते हैं, और अगर वो बराबर जीरो को छोटा जीरो या बड़ा जीरो कर दे तो, जैसे मान लीजिए पांच एक्स प्लस तीन वाई प्लस दो जीरो से बड़ा है, तो ये एक रैखिक असमिका हो चुकी है। आप ऐसी रैखिक असामिकाओं को जानते हैं? फटाफट कमेंट करके बताइए, आपने कोई एक ऐसी रैखिक असमिका का उदाहरण दे सकते हैं आप क्या? और देखो, रैखिक असमिका को बनाने के लिए, रैखिक असमिका को समझने के लिए आपसे मैंने उदाहरण मांगे तो आप ऐसे कोई भी उदाहरण दे सकते हो। जैसे मान लीजिए x तीन से बड़ा है और x तीन से बड़ा तो है, साथ साथ में y भी चार से बड़ा है। ऐसे बहुत से उदाहरण हो सकते हैं, ठीक है। जैसे राम श्याम से बड़ा है और श्याम घनश्याम से बड़ा है, ऐसा कहें अगर, तो इन तीनों उदाहरण या इन दोनों उदाहरण में आपके सामने तीन चीजें दिखी है, है ना, ऐसा बेसिकली आपको दिखा है। तो जब हम रैखिक असामिकाओं के बारे में बात करते हैं तो रैखिक असामिकाएँ ऐसा हो सकता है कि एक चर वाली हो या दो चर वाली हो। एक चर वाली का अपन ने निरूपण अभी देखा सरल रेखा पर, दो चर वाली का निरूपण भी अपन देखने वाले यहां पर, इसमें चिंता की कोई बात नहीं है। अब आप थोड़ा सा यहां पर अटेंटिव रहिएगा, बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए। देखो यार, अगर मैं कहता हूं, सबसे पहले छोटी छोटी कुछ बातें जिनको आपको नोट करते रहना। यदि मैं कहता हूं कि x जो है वो किसी संख्या या a से बड़ा है, x किसी संख्या a से बड़ा है, और आपको ये चीज अगर एक चर वाली कहानी हो या दो चर वाली कहानी हो तो परेशानी हो जाती है। जैसे अगर मैं कहता हूं कि यहां सिर्फ और सिर्फ इकलौता चर है a, ठीक है, इस कहानी को अपन एक बार देख लेते हैं कि यह कहानी कब है, एक चर वाली कहानी में स्थित है, मतलब x a से बड़ा है और सिवाय x के कोई और चर नहीं है। तो इसको बनाने का तरीका सिंपल है, x अक्ष बनाया तो भाई साहब ये x अक्ष है, ठीक है, इधर भी माइनस ऋणात्मक है, उधर धनात्मक है, ऋण ऋण धनात्मक धनात्मक अनंत है। और आपने a नाम का बिंदु खोजा है ना, a नाम का बिंदु कहीं भी हो सकता है। जैसे अगर यहां पर पांच है तो हम पांच पर टिक लगा देंगे, दस होगा तो अपन दस पर टिक लगा देंगे। A से बड़ा है, ठीक है, हमने इस गोले को ऐसा कर दिया। अभी अपन ने देखा कि ये जो है निरूपण हो चुका है कि x a से बड़ा है, परंतु यदि यहां पर दो चर हो जाते, क्या हो जाते, दो चर। अब दो चर कौन कौन से सर, x और y। लेकिन सवाल में आप जो बता रहे हो उसमें y तो है ही नहीं, y है क्या कहीं? नहीं है। मैं ये मान रहा हूं कि x के साथ साथ में y है, लेकिन y के बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। जब ऐसा हो कि x जो है वो a से बड़ा हो, y के बारे में कोई जानकारी नहीं है कि y क्या है, तब पर y है, क्या है पता नहीं लेकिन है जरूर। उस केस में मैं x अक्ष और y अक्ष दोनों बनाऊंगा। क्या यह बात क्लियर है? X और y बनाने के बाद मैं सबसे पहले ये a वाले बिंदु को ढूंढूंगा। अब ऐसा हो सकता है कि a वाला बिंदु ऋणात्मक हो या धनात्मक हो, परेशानी की बात नहीं है। मान लेते हैं a जो है वो धनात्मक है, तो या कहीं भी x अक्ष पर स्थित एक बिंदु है, तो अपन ने x बराबर a को खोजा, यहां पर मिला। X को a से बड़ा करना है। अगर x को a से बड़ा करना है तो आप एक ऐसी सीधी रेखा खींचने की कोशिश करेंगे, ऐसी, कहां से यह रेखा गुजरेगी, a से। और अब चूंकि x a से बड़ा है तो एक बहुत बड़ा क्षेत्रफल आपके सामने आ जाएगा, ये वाला। ये एक चर और दो चर में एक ही कहानी को अलग-अलग तरीकों से निरूपित किया जाएगा। अगर यहां पर बराबर का चिन्ह होता तो यहां पर भी आप गोले को डार्क कर देते, और यहां पर यह जो रेखा है ना, इस केस में ये जो रेखा है, ये रेखा भी हमारे हल क्षेत्र के अंदर इंक्लूड हो जाती। हल क्षेत्र का मतलब है वो क्षेत्र जहां से अपन हल लिख सकते हैं, मतलब जो हमारा हल है यहां पर ये हल क्षेत्र है और यहां पर ये हल क्षेत्र है।
क्या आपको मेरी बात क्लियर है? ठीक है, ये हल क्षेत्र है, अंग्रेजी में इसे सॉल्यूशन रीजन कहा जाता है। मतलब x से ऐसे बढ़ाए तो इतना इतना पार्ट आएगा, y के बारे में कोई जानकारी अभी तक तो नहीं है। अगर यही कहानी अपन y, या तो चलो अगर दूसरी बात आती यहां पर, मान लीजिए ऐसा आता कि जो y है ना, ठीक है, जैसे अपन बोलते थे कि y जो है वो भी b से बड़ा है, y किससे बड़ा है, b से बड़ा है, तब अपन y बराबर b की एक लाइन खींचते ऐसी, ठीक है, जो कहां से गुजरती, यहां से गुजरती, और y को b से बड़ा होने के लिए इतना इतना क्षेत्र आता। और इन दोनों को मिलाने के बाद अब आप देखो y b से बड़ा है, मतलब y इस रेखा के ऊपर वाला क्षेत्र, x a से बड़ा है इस रेखा के दाएं तरफ का क्षेत्र, इन दोनों का कंबाइंड क्षेत्र क्या इतना इतना आया जो दोनों की वजह से आया है। क्या हल क्षेत्र अभी दोनों की वजह से मिलने वाला ये वाला क्षेत्र है? तो अभी जो हल क्षेत्र है वो नया वाला क्षेत्र आ जाएगा। तो जब हम दो चर वाले रेखाओं के बारे में बात करेंगे तो x और y दोनों की वजह से मिलने वाला हल ही हमारा हल क्षेत्र होगा। क्लियर है क्या ये बात? चलिए तो इसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी एक, एक सवाल और करा देता हूं, मतलब बिना सवाल के अपन समझेंगे नहीं। मान लीजिए आपसे कहा जाए कि x जो है वो तीन से बड़ा या तीन के बराबर है, एवं एवं मतलब ये बात भी होनी चाहिए y जो है वो दो से छोटा है या दो के बराबर भी है। अब इन दोनों को आपको बनाना है। तो देखो जब x तीन से बड़ा होगा तो x बराबर तीन यहां पर एक रेखा है, मतलब x बराबर तीन अपन यहां कहीं एक बिंदु मान लेते हैं तीन कॉमा शून्य, इससे बड़ा जो x है वो अपना x तीन से बड़ा है। यहां इस रेखा को भी अपन हल क्षेत्र के अंदर ले लेंगे क्योंकि यहां बराबर का चिन्ह है। जब बराबर का चिन्ह आता है तो ये जो रेखा है वो हल क्षेत्र के अंदर आती है, ऐसा कुछ। साथ ही साथ जब मुझे बोला जाए कि y, ये है x जो है वो तीन से बड़ा या तीन के बराबर है। दूसरा अगर आपसे बोला जाए कि y दो से छोटा है तो आप सबसे पहले y बराबर दो को पहचानिए। Y बराबर दो कहीं यहां होगा। अच्छा, एक छोटी सी समस्या और भी है कि सर आपने यहां एक और दो क्यों नहीं लिखा, यहां एक और एक क्यों नहीं लिखा, डायरेक्ट दो क्यों लिख दिया। हम टेंटेटिव ग्राफ बना रहे हैं, मतलब हमारे सामने स्केल नहीं है। और दूसरी बात यह है कि जब भी हम ऐसे आरेख बनाते हैं असमिकाओं के, उन बिंदुओं को लिखते ही नहीं है जो है ही नहीं। मतलब अगर यहां एक के बारे में बात नहीं किए गए तो हम नहीं लिखेंगे, वरना असमिकाओं के हल में हम कंफ्यूज हो सकते हैं। जब हम वेवी वक्र विधि समझने की कोशिश करते हैं तब हमारे सामने ये चीज आती है।
जो बिंदु असमीका में नहीं है, जैसे यहां पर आप तो बोलोगे सर एक और दो नहीं लिया, अब चूंकि मैं तो वास्तविक संख्या की बात कर रहा हूं, मैं दो दशमलव पांच के बारे में बोल सकता हूं कि सर आपने दो दशमलव पांच क्यों नहीं लिखा, दो दशमलव नौ नौ क्यों नहीं लिखा। तो ऐसे अनंत बिंदु हैं, हम सभी को नहीं लिख सकते, इसीलिए हम किसी को भी नहीं लिखेंगे, ऐसा याद रख लो आप लोग तो, ठीक है। सो बाकी चाहो तो लिख सकते हो, ऐसी कोई मतलब खतरनाक नियम नहीं है। Y दो से छोटा है, अब सोचो यार, इसके ऊपर जो y है वो तीन चार पांच है, वो दो से बड़े हैं, इसके नीचे जो y है वो एक आएगा, जीरो आएगा, ये दो से छोटे हैं। तो अगर अपन इसको बनाना चाहें तो ये ऐसा बनेगा, पूरा का पूरा ये जो क्षेत्र है ये है y दो से छोटा, इस रेखा के नीचे। यहां x तीन से बड़ा क्यों? क्योंकि तीन के बाद चार आएगा, पांच आएगा, ये सारे के सारे तीन से बड़े हैं। अब इन हमारे लिए ये हल नहीं है, हमारे लिए इन दोनों को मिलाने वाली रेखा जो है वो हल है। तो अगर मैं मतलब इन दोनों को मिलाने पर जो क्षेत्र बनेगा वो हमारा हल होगा। तो देखो यार, आपने एक रेखा बनाई, ये तीन वाली, तीन कॉमा शून्य, ठीक है, और दूसरी जो रेखा बनाई थी वो बनाई थी y बराबर दो, जहां से ये बिंदु मिला था दो कॉमा या शून्य कॉमा दो, दो कॉमा शून्य नहीं, ये वाला बिंदु कौन सा था, शून्य कॉमा दो। अब आगे इस रेखा के नीचे और इस रेखा के दाएं वाला क्षेत्र आपका हल क्षेत्र है। इस रेखा के दाएं वाला क्षेत्र मतलब ये वाला क्षेत्र, इस रेखा के नीचे मतलब ये वाला क्षेत्र। तो अगर आप यहां पर हल क्षेत्र बनाने की कोशिश करेंगे तो ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है, जो लाल रेखा के दाएं भी है और नीली रेखा के नीचे भी है, ये आपका हल क्षेत्र होगा। इस क्षेत्र में सिर्फ और सिर्फ x तीन से बड़ा या तीन के बराबर है। इस क्षेत्र में y दो से छोटा या दो के बराबर है, लेकिन इस क्षेत्र में x भी तीन से बड़ा या तीन के बराबर है, साथ ही साथ y भी दो से छोटा या दो के बराबर है। परंतु हमारे सामने रेखाएं सदैव ऐसी नहीं रहेगी, है ना। तो अब हम जब रेखाएं ऐसी ना हो, मतलब मान लीजिए कोई रेखा दे दी तीन या कोई एक रेखिक असमीका दे दी तीन एक्स प्लस चार वाई प्लस पांच, तब हम क्या करेंगे उसके बारे में अपन डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। क्या इतनी बात आपको क्लियर है? चलिए, सो सबसे पहले एक शब्द यहां फिर से देख लो, रैखिक असमीका। ऐसी असमीका जो रेखाओं में हो, मतलब जैसे अपन ने अभी दो रेखाएं देखी ना, x बराबर तीन और x बराबर या y बराबर दो। एक रैखिक असामिका है, रैखिक असामिकाएँ भी लिख सकते हैं। इनके बारे में मतलब इनका जो जनरल सा स्टेटमेंट है वो ऐसा होता है कि एक सरल रेखा है, मान लीजिए a x plus b y plus c बराबर जीरो आप लोग लिखते थे। यहां पर बराबर की जगह ऐसा कोई भी चिन्ह जो असमीका वाला हो वो रैखिक असामिका को जन्म दे देता है। जैसे a x plus b y plus c शून्य से छोटा या शून्य के बराबर चलेगा। दूसरा a x plus b y plus c शून्य से बड़ा, a x plus b y plus c शून्य से छोटा। अब ये c उधर भी जा सकता है। खैर ऐसी बहुत सी रेखाएं और ऐसी बहुत सी रेखाओं के समीकरण हो सकते हैं जहां पर a, b और c जो है वो वास्तविक संख्याएं हैं। जैसे उदाहरण लिख लेते हैं एक एक दो दो। जैसे मान लीजिए आपसे कहा कि तीन एक्स प्लस दो वाई प्लस एक शून्य से बड़ा या शून्य से छोटा, एक ये उदाहरण हुआ। दूसरा इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं कि तीन एक्स प्लस दो वाई प्लस एक शून्य से छोटा या शून्य के बराबर। ठीक, ये दोनों अलग अलग असमिका है। अभी ये भाई साहब जीरो से बड़े हैं, इस केस में जीरो से छोटे हैं, जीरो के बराबर हैं। तीसरे केस में जीरो के बराबर वाला केस हटा दो, यहां पर भी ऐसे ही। तो इस तरह से रैखिक असामिकाएँ हमारे सामने बन जाती है। अब इनका हल जो है वो हमें करना है। और एक छोटी सी बात मैं आपको बता देता हूं, जिस तरह से दो चर वाले रैखिक समीकरण को हल करने के लिए आपको दो समीकरण चाहिए। कक्षा दस में पढ़ा था ना कि अगर कोई ऐसा है कि तीन एक्स प्लस चार वाई माइनस पांच बराबर जीरो, तो यहां x और y का मान निकालने के लिए एक और समीकरण चाहिए, भले ही वो कैसा भी हो, ऐसा कुछ। ठीक है, तो यहां पर जरूरी नहीं है कि हल निकालने के लिए आपको दो समीकरण चाहिए, आप एक समीकरण का भी हल निकाल सकते हैं, मतलब सिर्फ इसका भी एक हल क्षेत्र बनेगा, इसका भी एक हल क्षेत्र बनेगा। अगर इन दोनों से मिलके बनाओगे तो भी एक हल क्षेत्र बनेगा। ठीक है, अगर इन दोनों से मिलके बनाओगे तो कोई हल क्षेत्र नहीं बनेगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि ये चीज जीरो से छोटी है और जीरो से बड़ी है, ऐसा एक साथ संभव नहीं है। ये चीज जीरो के बराबर या जीरो से बड़ी है, ये चीज जीरो से जीरो के बराबर या जीरो से छोटी है, इसका एक केस संभव है कि ये चीज जीरो के बराबर है, मतलब ये जो असमीका है वो सीधा सीधा एक समीकरण है। अगर इन दोनों को एक साथ सेटिस्फाई कराओगे तो। खैर मुद्दे की बात ऐसी नहीं है, जो बात है वो ऐसी है कि चलिए एक उदाहरण के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। चार एक्स प्लस पांच वाई माइनस बीस शून्य से बड़ा या शून्य के बराबर है। इसका हमें हल क्षेत्र ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है सर जी? हल क्षेत्र। अब हल क्षेत्र ज्ञात करने का मतलब है आपको ना फोटो बना के उस पर शो करना है, ऐसा है। इसका हल क्षेत्र ज्ञात करना है और कुछ नहीं। तो जब भी किसी रैखिक असामिका का हल क्षेत्र ज्ञात करना हो तो सबसे पहले उस सरल रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जिससे वो असामिका बनी है। मतलब सीधी सीधी बात है कि आप पहली स्टेप में तो ये असामिका को हटाकर बराबर का चिन्ह लगा दीजिए, मतलब आप एक रेखिक समीकरण के बारे में बात कीजिए और कुछ नहीं। क्या आप इसका डायग्राम बना सकते हैं कक्षा 10 के कॉन्सेप्ट से? बड़ा सिंपल है। अगर डायग्राम बनाने जाएंगे तो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है यहां पर। एक तो शून्य कॉमा शून्य एक बिंदु है जो एक्स अक्ष और वाई अक्ष दोनों पर स्थित है। ये एक्स अक्ष है और ये वाई अक्ष है। ओके, देखना, इस रेखा का आपको आरेखीय निरूपण करना है, मतलब इस रेखा का आरेख बनाना है। बहुत सिंपल तरीका है। कैसे कि सर सबसे पहले आप x का मान शून्य रख दीजिए। जब x का मान शून्य रखेंगे तो पांच वाई माइनस बीस बराबर जीरो, तो y का मान मिला चार, मतलब एक बिंदु मिला शून्य कॉमा चार। शून्य कॉमा चार कहां हो सकता है? तो सर ये y अक्ष का एक बिंदु हो सकता है क्योंकि इस पर ही x का मान शून्य होता है। ठीक है, अगर मैं यहां पर y का मान शून्य रखता हूं तो x का मान मिलेगा चार एक्स माइनस बीस बराबर जीरो, तो x का मान पांच, मतलब जो बिंदु मिला वो पांच कॉमा जीरो मिला। पांच कॉमा जीरो यहां से मिलने वाला एक बिंदु है। ठीक है क्या? ठीक है। नाउ देखना, अभी थोड़ी सी समझने की कोशिश करना। आपने इसका फोटो बना दिया सीधा सीधा ऐसा। ये जो सरल रेखा है, इस सरल रेखा का समीकरण है चार एक्स प्लस पांच वाई माइनस बीस बराबर जीरो। ये सरल रेखा बनी, बिल्कुल बनी। अब इस असामिका को बनाने के लिए आपको ना दूसरा जो केस है वो ये वाला है कि इस असामिका को बनाने के लिए जो कि दी है चार एक्स प्लस पांच वाई माइनस बीस ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, एक ऐसा बिंदु पहचानिए सबसे पहले। देखिए इस असामिका के जो ये जो रेखा है ना, इस तल को दो टुकड़ों में तोड़ रही है। ये जो रेखा है इस पूरे प्लेन को या इस पूरे बोर्ड को दो टुकड़ों में तोड़ रही है। एक जो टुकड़ा है वो इसके ऊपर, दूसरा टुकड़ा इसके नीचे। क्या ये बात ठीक है? एक टुकड़ा इसके ऊपर है, दूसरा टुकड़ा इसके नीचे है, तो या तो ऊपर वाला हल होगा इसका या नीचे वाला हल होगा, इन दोनों के अलावा तीसरा कोई हल नहीं हो सकता। तो हमें सबसे पहले बस यही पहचानना है कि इसका हल ऊपर वाला क्षेत्र है या नीचे वाला क्षेत्र है।
अब एक ऐसा बिंदु पहचानिए जो कि इस रेखा पर स्थित नहीं है। इस रेखा पर स्थित नहीं है, एक ऐसा बिंदु पहचानना है। अगली स्टेप, ठीक है, क्या एक ऐसा बिंदु जो रेखा पर स्थित नहीं है वो पहचान लो, बस कहीं से भी देख लो, बिंदु जो रेखा पर नहीं है। तो सर ऐसा बिंदु जो रेखा पर नहीं है वो कौन सा हो सकता है? तो आपको शून्य कॉमा शून्य दिख रहा है, दिख रहा है, तो शून्य कॉमा शून्य अपन ने देख लिया। अब शून्य कॉमा शून्य को इस समीकरण में या इस असमीका में रख के देखो। शून्य कॉमा शून्य को इस असमीका में रखा तो चार गुणा शून्य प्लस पांच गुणा शून्य माइनस बीस, क्या जीरो से बड़ा या बराबर आता है? तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, क्या माइनस बीस जीरो से बड़ा या बराबर आता है? नहीं। नहीं का मतलब है ये जो शून्य कॉमा शून्य है वो हल क्षेत्र का बिंदु नहीं होगा। अगर शून्य कॉमा शून्य हल क्षेत्र का बिंदु नहीं है तो वो क्षेत्र जिसके अंदर शून्य कॉमा शून्य आ रहा है वो हल क्षेत्र का बिंदु नहीं है। मतलब ये वाला क्षेत्र हल क्षेत्र नहीं है। बात समझिए, जिस क्षेत्र में वो बिंदु स्थित है जिसे आपने लिया है, अगर वो इस असमीका को सत्य बनाता है तो वो बिंदु हल क्षेत्र के अंदर रहेगा। मतलब वो हल क्षेत्र जिसके अंदर वो बिंदु है वो पूरा का पूरा क्षेत्र हमारा हल क्षेत्र रहेगा। लेकिन यदि वो बिंदु इसको नहीं बनाता है तो वो हल क्षेत्र छोड़ के इसके दूसरे वाला जो क्षेत्र है वो पूरा का पूरा हल क्षेत्र रहेगा। That is the solution. इस तरह से। अभी यहां एक बात और समझनी है थोड़ी सी, क्या आपको चार एक्स प्लस पांच वाई माइनस बीस बराबर जीरो दिया है क्या सवाल में? बराबर जीरो नहीं दिया, दिख रहा है किसी को क्या? हाँ सर बराबर जीरो दिया है। बराबर जीरो क्यों दिया है? क्योंकि यहां ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है, बराबर का चिन्ह है ना यहां पर। अगर बराबर का चिन्ह है तो हल क्षेत्र के अंदर ये जो रेखा है ना वो भी आ जाएगी। मतलब जो हल क्षेत्र है उसके अंदर ये रेखा पर स्थित बिंदु और उस पूरे के पूरे क्षेत्र के अंदर स्थित बिंदु ही आपका हल क्षेत्र होंगे। क्या होंगे? ये सारे के सारे बिंदु ही हमारा हल क्षेत्र है। अब बताओ यहां कितने हल हैं? अनंत। कितने हल है? अनंत हल है ना, ठीक है। क्या ऐसा कोई हल है? अच्छा अब मैं यहां से पूछूं अगर आपको कि क्या इस क्षेत्र का शून्य कॉमा शून्य एक हल है? हम बोलेंगे नहीं। क्या एक कॉमा शून्य हल है? एक कॉमा शून्य यहां होगा, नहीं है। दो कॉमा शून्य नहीं है।
क्या हम इस हल क्षेत्र को गणितीय रूप में निरूपित कर सकते हैं? नहीं कर सकते। गणितीय रूप का निरूपण जो है वो यही है जिसे आपने फोटो की मदद से बना के देखा है। डन है क्या? डन ही। तो अपन ऐसे ना, अगर ऐसी मान लीजिए एक और रेखा आ जाती, एक और कोई दूसरी रेखा आ जाती जिसके बारे में अपन मतलब मान लीजिए इसका फोटो ऐसा होता, मतलब मैं कोई भी एक रैंडम रेखा खींच रहा हूं और उसका रैंडम हल क्षेत्र बोल रहा हूं। जैसे मान लीजिए एक रेखा ऐसी आ जाती है और आपको बोलते हैं कि इसका जो हल क्षेत्र है वो इसके नीचे वाला भाग है, तो अब इन दोनों का कॉमन हल क्षेत्र कौन सा है? तो इतना इतना भाग, क्योंकि इसके नीचे और इसके ऊपर वाला जो क्षेत्र है वो हल क्षेत्र है। अपन ऐसे सवाल करने वाले हैं, तो आइए बात करते हैं अब सवालों पर, क्योंकि यही ज्यादा महत्वपूर्ण है, बाकी तो जितनी थ्योरी आपको पढ़ाऊं कम रहेगी। चलिए पहला सवाल जो है x माइनस दो बटा x, x प्लस पांच दो से बड़ा है, इसको हल करना है। जाहिर सी बात है आप जो लोग इसे पहली बार देख रहे हैं वो x प्लस पांच को इधर गुणा कर देंगे, है ना। चलिए मैं मतलब आपके तरीके से एक बार हल कर देता हूं, ठीक है। सर हमने क्या किया, x माइनस दो बटा x प्लस पांच जो दो से बड़ा है, इसमें x माइनस दो और इधर दो गुणा x प्लस पांच कर दिया। रियली ऐसा कुछ किया और ये दो एक्स प्लस दस हुआ, ठीक है। x को इधर लाए तो कितना, माइनस एक्स, क्योंकि दो एक्स में से x चले गए और दो को उधर ले गए तो बारह, तो यहां से मिला x जो है वो बारह से या माइनस बारह से छोटा है, क्योंकि हमने दोनों साइड माइनस एक का गुणा कर दिया, हमें x का मान चाहिए था, माइनस एक का गुणा किया तो असमीका पलट गई, जैसा कि आपने बताया था। ये जो हल है वो गलत है, ये जो हल है वो गलत है। आप एक काम कीजिए, x का मान बारह से छोटा है ना, माइनस बारह से छोटे हैं, माइनस बारह से छोटा अगर मान है तो आप एक काम कीजिए माइनस दस मान रख के देख लीजिए या माइनस पंद्रह मान रख के देख लीजिए, है ना। x बराबर माइनस पंद्रह इस असमीका में रखा, कितना रखा, माइनस पंद्रह। तो अगर x का मान माइनस पंद्रह रखा जाएगा तो यह समीका कितनी आएगी, चेक करो एक बार, माइनस पंद्रह माइनस दो बटा माइनस पंद्रह प्लस पांच, ये दो से बड़ी आनी चाहिए। माइनस पंद्रह माइनस दो माइनस सत्रह, ठीक है, और माइनस पंद्रह प्लस पांच आया माइनस दो माइनस पांच, और ये दो से बड़ा आया। बात तो ठीक है यार वैसे तो ये है ना, ये बात तो ठीक है। अच्छा क्या सदैव ऐसा रहेगा? हाँ ये ठीक है कि सत्रह बटा पांच जो है वो दो से बड़ा है, ठीक है। और भी कोई मान रख सकते हैं फिर तो हम बिल्कुल रख सकते हैं, परंतु ये जो हल है वो गलत है। गलत इसलिए है कि आपने यहां पर इस बात का ध्यान नहीं दिया कि जिस संख्या से आप गुणा कर रहे हैं दोनों साइड वो धनात्मक है या ऋणात्मक है।
देखिए, ऐसा हो सकता था ना कि ये जो x प्लस पांच है किसी x पर धनात्मक होगा, किसी x पर ऋणात्मक होगा। जैसे उदाहरण के लिए मैंने x का मान माइनस पांच रख दिया या x का मान माइनस छह रख दिया, तो ये मान तो ऋणात्मक होगा। इधर गुणा कैसे कर सकता हूं मैं डायरेक्टली, क्योंकि ऋणात्मक मान पर समीकरण का चिन्ह बदलेगा, यहां तो बदलाया नहीं। अगर x का मान माइनस चार हुआ या x का मान चार भी हुआ तो यह धनात्मक रहेगा, तो चिन्ह नहीं बदलेगा। मतलब मैं इस जानकारी को लेकर पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हूं कि यह कब धनात्मक है कब ऋणात्मक है। तो मुद्दे की बात ऐसी है कि आप इस तरह के सवालों में जो हर के अंदर अगर कोई ऐसी संख्या लिखी है जो कभी धनात्मक कभी ऋणात्मक हो सकती है, तो उसका सीधा सीधा गुणा नहीं कर सकते। क्या ये बात क्लियर है? आप ऐसी संख्या का गुणा सीधा सीधा नहीं कर सकते। तो फिर क्या करेंगे, हम दो को तो उधर लेके जा सकते हैं ना, ठीक है। तो हम दो को उस साइड लेकर जा रहे हैं, जो कि वेवी वक्र विधि का पहला कॉन्सेप्ट होता है कि आप इस साइड जीरो बनाने की कोशिश कीजिए। वेवी कर्व विधि जो है वो ऐसे ही बोलती है, आपको ncert में कहीं पर भी ये चीज नहीं दी है, ठीक है, इस विधि के बारे में कोई उल्लेख नहीं है। सवाल जरूर हल किए इससे, लेकिन फिर भी हम दो को इधर ले आए और इसे लघुत्तम लेकर सरल करने की कोशिश की, ठीक है। मैं आपको जो कुछ कॉन्सेप्ट बता रहा हूं उन कॉन्सेप्ट को आप याद रखना, वो विधि लिखाने की पूरी आवश्यकता नहीं है। जितने भी सवाल हैं वो आप नॉर्मली ऐसे भी कर सकते हैं जैसे यहां समझ रहे हैं। आप दो को उधर ले गए, इस साइड आपने बना दिया जीरो, अब ये जीरो से छोटा है जीरो से बड़ा है, वो कॉन्सेप्ट बाद की बात है, ठीक है। अब आपने लघुत्तम लिया तो x माइनस दो यहां पर ऐसा हुआ, माइनस दो गुणा x प्लस पांच यहां ऐसा हुआ, भाग अपन ने दे दिया x प्लस पांच से, किससे, x प्लस पांच से, ये शून्य से बड़ा है, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो कॉन्सेप्ट है, x माइनस दो माइनस दो एक्स माइनस दस और यहां x प्लस पांच शून्य से बड़ा है, ऐसा भी ठीक है। इसे सरल करें थोड़ा सा, सरल करने पर क्या मिलेगा, x में से दो एक्स गए तो माइनस एक्स, दो में से माइनस दो में से माइनस दस गए तो माइनस बारह और x प्लस पांच, ऐसा कुछ माने। अब इतना करने के बाद मतलब आपके सामने कई बार यहां द्विघात समीकरण भी बनेगा। जितने भी समीकरण है चाहे वो द्विघात हो, आपको उन सभी को रेखिक गुणनखंडों में तोड़ना है। जैसे उदाहरण के लिए अगर कहीं ऐसा लिखा होता कि x की घात दो माइनस पांच एक्स प्लस चार, तो आप इसे ऐसा लिख देते x minus one x minus four, ठीक ठीक।
ओके, अब आपको हर x का जो चिन्ह है उसे धनात्मक बनाना है। सबसे पहले यह देखिए कि क्या हर x के आगे एक गुणा है। इस वाले x के आगे तो एक गुणा है, लेकिन इस वाले x के आगे माइनस एक गुणा है। तो हमने ये जो माइनस का चिन्ह है इसे बाहर निकाल लिया। अच्छा, माइनस एक की जगह माइनस दो होता तो अपन माइनस दो को बाहर निकाल लेते, हमें एक बनाना है कुछ भी करके। तो माइनस एक्स प्लस बारह, माइनस एक्स प्लस बारह और ये एक्स प्लस पांच धनात्मक है। क्लियर है क्या? अब अगर यहां कहीं बाहर माइनस चिन्ह बच रहा है तो आप इस माइनस चिन्ह को हटाएंगे। ठीक, कैसे हटाएंगे? तो दोनों साइड माइनस एक का गुणा करके। अगर दोनों साइड माइनस एक का गुणा करेंगे तो भाई साहब देखो, ये तो x प्लस बारह रहेगा और ये x प्लस पांच रहेगा। दोनों साइड माइनस चिन्ह का गुणा करने से जो चिन्ह है असमीका का वो बदल जाएगा। इधर माइनस एक का गुणा करोगे तो ये भी जीरो रहेगा। क्या अब ये जो सवाल था वो एक ऐसे रूप में आया, मैं रूप बता रहा हूं पहचानना कैसे है। क्या जितने भी रूप लिखे हैं वो सारे गुणनखंडों में लिखे हैं, रेखिक गुणनखंडों में? हाँ सर, ठीक है। क्या हर x का जो गुणांक है वो धनात्मक संख्या है? बिल्कुल एक धनात्मक संख्या है। अब आपको क्या करना है, आपको यह पहचानना है कि ये जो गुणनखंड है ये शून्य कहां कहां हो सकते हैं। मतलब आपने देखा कि x प्लस बारह जो है वो कहां कहां शून्य हो सकता है और x प्लस पांच कहां कहां शून्य हो सकता है। तो x प्लस बारह जो है वो माइनस बारह पर शून्य होगा, तो माइनस बारह को अपन ने यहां लिखा, और x माइनस पांच जो है वो माइनस पांच पर शून्य होगा। ठीक है, इतना क्लियर? माइनस पांच माइनस बारह से बड़ा होगा। उसके बाद आप यहां से एक रेखा ऐसी लेकर आए, सीधा सीधा, वो रेखा हमेशा ऐसी ही आएगी। ठीक, माइनस पांच से आपने क्रॉस कराना है, ठीक है, ये ऐसा जाना है और उसके बाद यहां से ये ऐसा चले जाना है। देख लो जो जो मैंने किया हुआ है। देखो लॉजिक ये है कि जिस भी, या फिर यहां से अपन इसको फिर से थोड़ा सा आराम से देख लेते हैं। X प्लस पांच की वजह से माइनस पांच आया, x प्लस पांच की जो घात है वो कितनी है? एक है। यदि घात विषम है, कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना, अगर घात विषम है तो आप बिंदु से रेखा को क्रॉस करा देंगे, मतलब यहां से इसे ऐसा क्रॉस करा के यहां पहुंचा देंगे। ठीक है, अगर घात सम है अगर घात सम है ना, तो जैसे मान लीजिए ये बिंदु है, ये रेखा आई, तो ऐसी कैसी वापस ऊपर निकल जाती, क्रॉस नहीं करती इस एक्स अक्ष को, ये एक्स अक्ष है। तो माइनस बारह पे पहुंचे, माइनस बारह किसकी वजह से, एक्स प्लस बारह, एक्स प्लस बारह की घात कितनी, एक, यहां पहुंच गए। अब इस असमीका को देखो, ये जो एक्स अक्ष है ना, इसके ऊपर जितना भी मान है वो धनात्मक है और नीचे जितना भी मान है वो ऋणात्मक है। अब आपका जो हल है, आप लिख सकते हैं आठवीं स्टेप में हल। हल क्या कि जो x है, फटाफट बताओ ये कौन से क्षेत्र में ऋणात्मक है, तो सर माइनस बारह से माइनस पांच तक। कहां से कहां तक, माइनस बारह से लेकर माइनस पांच तक ये जितना भी मान आएगा उस केस में ये मान या ये जो कहानी है वो सर्वदा सत्य है। क्या ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ? अब देखो यार, माइनस बारह से माइनस पांच में तो सही है। अब आपको ये जो अंतिम बिंदु है ना, इनके बारे में डिस्कशन करना है। तो अगर यहां असमिका में बराबर वाला चिन्ह नहीं है, अगर ये वाली असमिका है तो सारे जो ब्रैकेट आएंगे वो खुले अंतराल आएंगे। कौन से अंतराल आएंगे? खुले अंतराल। अगर ये वाला चिन्ह है कहीं पर या ये वाला चिन्ह है तो या तो खुले अंतराल आएंगे या फिर बंद अंतराल आएंगे। अब खुले अंतराल कहां पे आएंगे? उन बिंदुओं की वजह से जो हर में लिखे हैं। बंद अंतराल उन बिंदुओं पर जो अंश की वजह से आए हैं। जैसे अगर यहां पर इसी सवाल को आप एक बार फिर से देख लो, मैं आपको बंद अंतराल और खुले अंतराल वाला कॉन्सेप्ट यहां पर दिखा देता हूं। यहां पर जो x के मान है वो माइनस बारह से लेकर माइनस पांच के मध्य कुछ भी हो सकते हैं, जो आपका मन करे वो आप रख सकते हैं। माइनस बारह से बड़ा और माइनस पांच से छोटा। माइनस बारह से बड़ा अगर मतलब माइनस दस रख के देख लो चलेगा, ठीक है। अगर माइनस दस रखोगे तो भी चलेगा, माइनस जो आपका मन करे वो बिंदु आप रख सकते हैं। क्या यह ठीक है? चलो, अगर यहां पर बराबर का चिन्ह होता, ऐसा ऐसा चिन्ह होता, तब भी आप कुछ नहीं करते, आप यहां पर असमिका का चिन्ह बदलते, सब कुछ आपका मान सही आता। आपका जो जवाब होता ना उसमें बस थोड़ी सी चीजें चेंज हो जाती। आप ये देखते कि चूंकि असमिका में बराबर का चिन्ह है, ये जो पांच है या जो माइनस पांच वाला बिंदु है, इस बिंदु पर हर शून्य हो रहा है। अगर हर शून्य हो रहा है तो हर को तो कभी शून्य नहीं होना चाहिए, मतलब माइनस पांच हल क्षेत्र के अंदर नहीं आ सकता। बारह पर अंश शून्य हो रहा है, अंश शून्य हो सकता है, इसीलिए इसका जो इंटरवल है वो क्लोज्ड है। इतनी सी बात है, मतलब इस वाले क्षेत्र में जो हल होगा वो बारह भी आ जाएगा। डन है क्या? चलिए खैर हमारा जो आंसर था उसमें बराबर वाला चिन्ह नहीं था, तो अपन बराबर वाले चिन्ह को भूल कर फिर से अपना जो जवाब है वो जैसा था वैसे ही लिख सकते हैं। That is our final answer. Done है क्या? ओके, सो, uh, मेरे हिसाब से ये जो जवाब है वो इस प्रश्न का है। अगर आपको यहाँ कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, तो आप बिना किसी समस्या के पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़े, चलिए यार आगे बढ़ते हैं। अगर कोई यहाँ डाउट है तो आप लोग पूछ लेना ना, मतलब परेशान या घबराना मत। चलिए ठीक है, ओके फाइन। अगर मैं यहाँ पर माइनस छः रखता हूं तो माइनस छः रखा तो भी जवाब सही है। चलो ठीक है, अगला है तीन माइनस चार एक्स का जो मापांक है वो नौ से बड़ा है, इसको हल करना है हमें। अब देखो मापांक फलन का जो मतलब होता है ना वो काफी खतरनाक होता है। मापांक फलन का मतलब है ये जो भी x दिया है इसकी जो दूरी है वो नौ से ज्यादा है। मतलब x का सिर्फ x के अकेले के बारे में बात नहीं कही की गई है, आपको तीन माइनस चार एक्स की जो दूरी है वो नौ से ज्यादा है। और मैंने आपको छोटी सी एक कहानी बताई थी, अपन उसी पर बढ़ते हैं आगे। एक छोटा सा हल होता है कि चूंकि याद रख लें फॉर्मूले को, अगर बोला जाए कि मापांक ए किसी संख्या ए से बड़ा है, ऐसा अगर बोला जाए, ठीक है, या ए की जगह अपन अल्फा बोल देते हैं। अगर मापांक ए किसी संख्या अल्फा से बड़ा या अल्फा के बराबर है, तब जो ए है वो या तो अल्फा से बड़ा या अल्फा के बराबर होगा, या फिर अल्फा से छोटा या अल्फा के या माइनस अल्फा से छोटा या उससे उसके बराबर होगा। मुद्दे की बात ऐसी है, इसे समझने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर आपके पास ये ना, ये मान लीजिए ये शून्य कॉमा शून्य है, ये अल्फा बिंदु है और ये माइनस अल्फा बिंदु है। अब आपको ऐसे बिंदुओं के बारे में बात करनी है जिनकी शून्य कॉमा शून्य से जो दूरी है वो अल्फा से ज्यादा है। तो यहां से यहां तक की जो दूरी है वो तो अल्फा के बराबर है, तो इस बिंदु और इस बिंदु के बाद की जो दूरी है वो अल्फा के बराबर और अल्फा से बड़ी हो सकती है। यहां से हमें यही बताना है कि जो ए की दूरी है वो अल्फा से ज्यादा है, इसीलिए अपन लिख सकते हैं कि ए जो है वो अल्फा से बड़ा या अल्फा के बराबर है। वैसे यहां से यहां की जो दूरी है वो भी अल्फा के बराबर ही है, अपन को अल्फा से बड़ा मान चाहिए, इसीलिए अपन यहां लिख सकते हैं कि ये जो मान है वो माइनस अल्फा से छोटा होना चाहिए। मतलब इधर जो भी मान आएंगे वो माइनस अल्फा से छोटे रहेंगे, उधर जो भी मान रहेंगे वो अल्फा से बड़े रहेंगे। With the same concept, with the same concept क्या मैं लिख सकता हूं यहां पर?
कि चूंकि तीन माइनस चार एक्स नौ या नौ से बड़ा है, इसीलिए तीन माइनस चार एक्स या तो नौ या नौ से बड़ा रहे या फिर तीन माइनस चार एक्स माइनस नौ से छोटा रहे। इस बात को आप ध्यान रखना यार, ठीक है। ऐसा क्लियर है? अब आपको इसे हल करना है, ठीक है। तो तीन को इधर लाए तो नौ को इधर लाए तो ओ वेट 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 वेट, तीन माइनस नौ, चार एक्स वहां पर, या फिर तीन प्लस नौ, चार एक्स यहां पहुंच गया, ठीक। सो आ, क्या मैं इसे लिख सकता हूं कि माइनस छह जो है वो चार एक्स से बड़ा है या फिर बारह जो है वो चार एक्स से छोटा है। देखिए या का मतलब है दोनों में से कोई भी एक हो जाए। सो, अगर मैं यहां पर इसको डिवाइड करता हूं चार से तो ये माइनस तीन बटा दो जो एक्स है उससे या एक्स माइनस तीन बटा दो से छोटा होना चाहिए, इसका साफ साफ मतलब ये है, या फिर x जो है वो तीन से बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए। आपने चार से दोनों जगह डिवाइड या भाग दे दिया। अब इसे इससे हल क्षेत्र कैसे निकालते हैं या कैसे हल का अंतराल लिखते हैं वो देखिए। थोड़ा सा ये भी बढ़िया इंटरेस्टिंग पार्ट है। ये आपके सामने शून्य नाम का बिंदु है, वो एक्स अक्ष है, ऋण अनंत से लेकर जैसे ये अनंत तक गया है और ये माइनस अनंत तक गया है। माइनस तीन बटा दो आपको कहां मिलेगा? तो माइनस तीन बटा दो तो जीरो के बाद ही मिलेगा, और माइनस तीन बटा दो हल क्षेत्र के अंदर आना है क्योंकि बराबर का चिन्ह है इसलिए अपन ने इसको गोला लगा दिया। आफ्टर that तीन से छोटा होना चाहिए, तो यह तीन से बड़ा तीन कहां, यहां कहीं मिलेगा, तीन भी हल क्षेत्र के अंदर आना चाहिए इसलिए अपन ने गोला लगा दिया। अब देखो यार, आपने बोला कि x जो है वो तीन बटा दो या माइनस तीन बटा दो से छोटा होना चाहिए, माइनस तीन बटा दो से छोटा होना चाहिए, तो माइनस तीन बटा दो से छोटा तो ये वाला पार्ट है, तीन से बड़ा, तीन से बड़ा मतलब ये वाला पार्ट। अब आपके सामने या का मतलब ये होता है कि ये भी हो जाए तो चलेगा, ये भी हो जाए तो भी चलेगा, अगर दोनों साथ में हो जाए तो चलेगा, लेकिन क्या आपको दोनों एक साथ घटित होते हुए दिख रहे हैं? क्या कोई ऐसा x है जो माइनस तीन बटा दो से छोटा हो और तीन से बड़ा हो? नहीं नहीं नहीं। तो हमारा जो हल रहेगा वो कुछ ऐसा रहेगा, x जो है वो माइनस अनंत से लेकर माइनस तीन बटा दो तक कुछ भी हो जाए, या फिर तीन से लेकर अनंत तक कुछ भी हो जाए। मतलब यहां से यहां तक या फिर यहां से यहां तक। और ये जो या वाला कॉन्सेप्ट है, इस या की जगह आप लगा देते हैं यूनियन। जब भी या वाली बात आती है ना, आप यूनियन लगा देंगे। जब एवं वाली बात आएगी आप इंटरसेक्शन लगा देंगे। डन है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या अभी तक तो नहीं होनी चाहिए। अच्छा, अगर यहां इसके साथ ही <laughs> चीज और डिस्कस कर लेते हैं, मतलब ये सवाल यहां समाप्त हो चुका है। डिस्कशन की बात ऐसी है कि यदि सर सवाल में ऐसा होता ना कहीं पर कि मापांक ए जो है या मॉड ए है वो किसी अल्फा से छोटा या उसके बराबर होता, तो यहां पर जो मापांक ए है या ए जो है वो माइनस अल्फा से अल्फा के बीच में होता है। इस कॉन्सेप्ट को भी लिख लीजिए। डन। दूसरा वाला अपन डिस्कस कर ही चुके हैं। चलिए तो लेट्स मूव। इस वाली असमीका को हल कीजिए। मापांक x माइनस दो एक से बड़ा या बराबर है और तीन से छोटा या बराबर है। अब देखिए फटाफट, या तीन से छोटा या बराबर है तो फटाफट इसको समझने की कोशिश कीजिए। X माइनस दो एक ऐसी संख्या है जिसका मापांक एक से बड़ा चलेगा, तीन से छोटा चलेगा। अब इसके लिए अपन सबसे पहले डिस्कस करते हैं इसका जो कॉन्सेप्ट है उसे अपन कैसे समझने की कोशिश करेंगे। कॉन्सेप्ट वही है जो पहले था। जैसे अगर कोई मापांक ए जो है वो किसी संख्या अल्फा के बराबर या बड़ा या बीटा से छोटा है। नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट मापांक ए, अल्फा और बीटा। यहां पर अल्फा जो है वो छोटा है, बीटा जो है वो बड़ा है, ये बात साफ तौर पर आपको दिख जाएगी। अल्फा जो है वो छोटा है, बीटा जो है वो बड़ा है। तभी कोई संख्या अगर अल्फा से बड़ी होगी तो बीटा से छोटी होगी। ओके, ये शून्य कॉमा शून्य है। अब एक बात बताइए, मापांक ए अल्फा से ज्यादा है तो अगर यहां कहीं एक अल्फा नाम का बिंदु होता और यह बीटा नाम का बिंदु होता, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मापांक ए यदि अल्फा से ज्यादा होता और बीटा से कम होता तो इस वाले क्षेत्र के अंदर होता? हाँ, बात तो सही है, लेकिन ये क्षेत्र तो जीरो के इधर भी आ सकता है। आ सकता है, कैसे आ सकता है? वो कुछ ऐसे आ सकता है कि ये जो अल्फा है वो माइनस अल्फा बन के इधर आएगा और बीटा जो है वो माइनस बीटा बन के इधर आएगा। देखिए, जो धनात्मक जीरो के जितना पास है उसका ऋणात्मक भी जीरो के उतना पास है। नाउ अगर मैं अब लिखना चाहूं तो इस केस में भी जो ए की दूरी है वो अल्फा से लेकर बीटा के मध्य ही है। समझने की बात ऐसी है कि अगर आप इनकी दूरी निकालने की कोशिश करें कि सर ये अगर मूल बिंदु है तो यहां से यहां की दूरी तो अल्फा है और यहां से यहां की दूरी बीटा है, और जब मैं दूरी निकालता हूं तो ये दूरी भी अल्फा है और ये दूरी भी बीटा है।
क्लियर है क्या? तो आपको अल्फा और बीटा के बीच की दूरी चाहिए जो यहां पर भी हो सकती है और यहां पर भी हो सकती है। अब इसे लिखेंगे कैसे? तो लिखने का तरीका ऐसा है कि जो ए है वो हम सबसे पहले छोटा बिंदु लिखते हैं, तो माइनस बीटा से बड़ा हो और माइनस अल्फा से छोटा हो, या फिर अल्फा से बड़ा हो या बीटा से छोटा हो या बराबर हो। पहले छोटा बिंदु, बाद में यहां छोटा बिंदु माइनस अल्फा है, बड़ा बिंदु माइनस अल्फा, या छोटा बिंदु माइनस बीटा है, बड़ा बिंदु माइनस अल्फा है। यहां अल्फा छोटा है, बीटा बड़ा है। और या क्यों लगाया भाई साहब? या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, ठीक। तो इसी तरह से इसी कॉन्सेप्ट की मदद से अपन इस सवाल को हल करने जा रहे हैं। यहां पर एक ही जगह मापांक x माइनस दो है, अल्फा और बीटा की जगह माइनस एक माइनस दो, दो है। तो जब आप हल लिखने जाएंगे तो क्या आपको यहां पर ऐसा मिलेगा कि माइनस दो से लेकर x माइनस दो माइनस एक के बीच में हो, या फिर एक से लेकर x माइनस दो दो के बीच में हो, या दो नहीं तीन, यहां पर दो की जगह तीन लिखा हुआ है, तो यहां पर भी माइनस तीन और यहां पर भी तीन। चेक कर लो फटाफट फटाफट। माइनस तीन से माइनस एक, इन दोनों को पलट कर उल्टा लिख दो। जैसे यहां पर लिखा है अल्फा बीटा तो माइनस बीटा माइनस अल्फा ऋणात्मक के साथ, तो एक तीन से माइनस तीन माइनस एक, और उसके बाद अगर अल्फा बीटा है तो एक तीन अल्फा बीटा, जैसा लिखा है वैसा। मैंने कुछ नहीं किया, एक ही जगह एक्स माइनस दो और अल्फा बीटा की जगह वन और थ्री लिखा है, कुछ भी नहीं किया। और क्या यह कॉन्सेप्ट क्लियर है? क्लियर है। अब इसकी मदद से आपको x का मान निकालना है। तो देखिए आप क्या करेंगे, ये जो माइनस दो है इसे इधर भी भेजेंगे उधर भी भेजेंगे। असमीका में किसी संख्या को जोड़ने या घटाने से असमीका का चिन्ह परिवर्तित नहीं होता। आपने माइनस दो को यहां भेजा तो यह हुआ माइनस तीन प्लस दो, एक्स अकेला रह गया, माइनस एक प्लस दो, या फिर ठीक है, या फिर क्या है कि x जो है दो को इधर भेजा तो एक प्लस दो, या फिर दो प्लस तीन, ठीक। तो यहां से आपको जो मान मिला वो माइनस एक से x बड़ा होना चाहिए। अच्छा बराबर वाला चिन्ह है तो बराबर वाला भी लगा देते हैं अपन यहां पे, ठीक ठीक है। और यहां पर होना चाहिए एक, या फिर यह मिलेगा तीन x से लेकर पांच तक। अब इसका मतलब क्या है, अगर x माइनस एक से एक के बीच में हो तो हमारा जो आंसर है वो ऐसा होना चाहिए कि x सर माइनस एक से एक के मध्य है, बराबर वाली असमिका, इसीलिए यहां पर अपन ने ब्रैकेट जो है वो बंद वाला लगाया, बड़ा ब्रैकेट लगाया। यूनियन तीन से लेकर पांच हो जाए, दोनों में से जो हो जाए हमारा जब, मतलब या तो ये वाला पार्ट हो जाए या ये वाला पार्ट हो जाए। डन है, क्लियर है क्या? इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि आपके सामने ये बिंदु है माइनस एक, ये बिंदु है एक, उसके बाद एक के बाद ये आएगा तीन और ये पांच। सो, इसको लिखने के पता है और भी तरीके हो सकते हैं। माइनस एक से लेकर एक तक के सारे बिंदु अपन ने ले लिए, ले लिए। एक से लेकर तीन तक के, एक से या तीन से लेकर पांच तक के अपन ने जवाब ले लिए, ले लिए जो यहां पर लिखे हैं। इसको लिखने का एक और तरीका हो सकता है कि आप क्या कीजिए, आप एक से लेकर पांच तक के सारे बिंदु ले लीजिए, उसमें से ये जो टुकड़ा है इसे हटा दीजिए। अब ये टुकड़ा क्या है, एक से लेकर तीन तक की संख्याएं। क्या एक आपके हल क्षेत्र के अंदर है? बिल्कुल है। आपने किसे घटाया? एक से लेकर तीन तक का जो अंतराल है उसे घटा दिया। क्या एक आपके हल क्षेत्र के अंदर है? बिल्कुल है। तो हम एक को नहीं घटाएंगे, मतलब जिस समुच्चय को घटाया जा रहा है उसके अंदर एक नहीं है और ना ही तीन है सेम कॉन्सेप्ट से। तो ये जवाब ऐसे भी हो गया। अब परीक्षा में आपको ऐसा भी मिल सकता है, वैसा भी मिल सकता है। डन है क्या? तो ये एक और बढ़िया सा सवाल है, डिस्कस करने में भी अच्छा है, समझने में भी अच्छा है और सॉल्यूशन में भी काफी प्यारा सा है, प्रिय सवाल है। ओके, एक बढ़िया सा मापांक वाली असमिका कहा जा सकता है इसे। मापांक x plus one plus मापांक x तीन से बड़ा होना चाहिए। आपको ऐसे x के लिए हल करना है, मतलब ऐसे x आपको निकालने हैं, वो सभी x जिनका जा, जो आप यहां यहां पर मान रखे तो तीन से बड़े आए। जैसे मान लीजिए अपन ने x का मान दो रखा तो दो प्लस एक का मापांक तीन, तीन और दो पांच, पांच तीन से बड़ा है बिल्कुल। अपन ने x का मान जीरो रखा तो जीरो प्लस एक, एक और यहां जीरो, तो एक प्लस जीरो क्या तीन से बड़ा है? नहीं है। तो हम ऐसे ऐसे हिट एंड ट्रायल तो करेंगे नहीं, अपन सारे ऐसे x निकाल के देखेंगे। और मापांक में जितने भी मापांक आते हैं वो नए नए केस बनाते हैं। रियली में इस सवाल को हल करना और समझना काफी समय लेने वाला काम है, और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि यहां आप इस बात को जरूर समझेंगे कि इस समय में आप पूरी तरह से बोर्ड पर ध्यान दें। देखिए, मापांक x प्लस वन जो है वो दो तरह से आपको परेशान करता है, सोचने की कोशिश करना है ना। मापांक x प्लस वन जो है, अपन जब लिखते हैं ना मापांक x प्लस वन, तो ये दो तरीके से परेशान करता है। पहला तो आप इसे x plus one लिख सकते हैं, जब x जो है वो माइनस एक से बड़ा या बराबर है। अपन क्या लिखते हैं कि जो संख्या यहां लिखी है, मापांक फलन की परिभाषा क्या होती है? मापांक फलन की परिभाषा होती है कि अगर मापांक a है तो ये वास्तव में a भी हो सकता है और माइनस ए भी हो सकता है। A कब हो सकता है? जब ये वाली कहानी जीरो या जीरो से बड़ी हो, और ये कब हो सकता है? जब ये जीरो से छोटा हो। तो x प्लस, अपन ने सीधा सीधा x प्लस ए लिख दिया, कब? जब x प्लस ए जीरो से बड़ा हो। अगर इसे लिखोगे ऐसा तो x प्लस एक जीरो से बड़ा या बराबर हो, इसे एक को उधर ले जाओगे तो आपको यहां माइनस एक दिख जाएगा। मैंने इसीलिए उसको सीधा सीधा यहां पर ऐसे लिख दिया था। या फिर माइनस एक्स प्लस वन लिखा जाएगा कब? जब x जो है वो माइनस एक से छोटा है। उसी तरह से जो मापांक x है वो लिखा जा सकता है x और माइनस एक्स, कब? जब x जीरो से छोटा या उसके बराबर है, और दूसरा x जो है वो जीरो से या जीरो से बड़ा या उसके बराबर के लिए x और जीरो से छोटे के लिए माइनस एक्स। अब इन दोनों की मदद से आप x के अलग अलग अंतराल बनाएंगे, देखने की कोशिश करना। आप अभी ना, अभी आप क्या कर रहे हैं पता है, अभी आप x का मान नहीं निकाल रहे, अभी आप यह रख रहे हैं कि हम x का कौन सा मान रखने की कोशिश करें। देखना, आपने एक संख्या रेखा बनाई यहां पर, और उस संख्या रेखा पर जिन जिन पर ये दोनों अपने चिन्ह बदल रहे हैं सिर्फ उन बिंदुओं को लिखा। ये माइनस एक पर चिन्ह बदल रहा है और ये जो है वो शून्य पर चिन्ह बदल रहा है। तो अपन ने x बराबर माइनस एक के लिए यहां पर एक गोला बना दिया कि ये माइनस एक है और ये जो भाई साहब है वो शून्य है। क्लियर है क्या? ओके, अब आपने इसे तीन टुकड़ों में और तोड़ दिया है। आपको काफी मजा आने वाला है इस सवाल में। ये माइनस एक है और ये शून्य वाला भाग है। ओके, अभी सोचने की कोशिश करना कि जब x माइनस एक से बड़ा है, जब x माइनस एक से बड़ा है तो जो मापांक x है वो x प्लस वन लिखा जाएगा, है ना। अपन बात किसके बारे में कर रहे हैं? मापांक x प्लस वन के बारे में बात कर रहे हैं। जब x माइनस एक से बड़ा है तो मापांक x प्लस वन जो है वो माइनस एक लिखा जाएगा। मतलब जब x माइनस एक से बड़ा है तो ये इस अंतराल में भी x प्लस वन होगा और इस अंतराल में भी x प्लस वन होगा।
क्यों होगा? क्योंकि माइनस एक से बड़ा है। अगर वो माइनस एक से बड़ा है तो जीरो से बड़ा भी है। आपने इस पूरी संख्या रेखा को तीन टुकड़ों में तोड़ा है। संख्या रेखा जो है वो ऐसी माइनस अनंत से अनंत तक जा रही है। पहला टुकड़ा माइनस अनंत से माइनस एक, दूसरा माइनस एक से जीरो और जीरो से अनंत। तो जब x minus एक से बड़ा है तो इन दोनों अंतरालों में इसे x plus one लिख सकते हैं। दूसरा केस जब ये माइनस एक से छोटा है तो इसे अपन ऋणात्मक करके लिख देंगे। क्लियर है क्या? क्लियर है। दूसरा बात कर लेते हैं मापांक x के लिए। मापांक x कहता है कि जब मैं जीरो से बड़ा हूं, मैं जीरो से बड़ा हूं, मतलब मैं सीधा सीधा x लिखा जाऊंगा। लेकिन जब मैं जीरो से छोटा हूं आप मुझे माइनस एक्स माइनस एक्स करके लिख सकते हैं। क्या यह बात ठीक है? तो जब आप इसका हल करेंगे तो आप x को तीन टुकड़ों में रखकर या तीन टुकड़ों में तोड़कर हल करने की कोशिश करेंगे। आप यहां तीन केस बनाएंगे। केस नंबर एक कि x जो है वो माइनस अनंत से लेकर माइनस एक है। जब मैं इन दोनों फलनों को ऐसा लिख सकता हूं और उस केस में ऐसे कितने x हैं जो इस कंडीशन को संतुष्ट करते हैं। दूसरा जो केस होगा वो माइनस एक से जीरो होगा और उस केस में भी हम बात करेंगे कि अपन x plus एक को ऐसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं, और तब ऐसे कितने x हैं जो इस वाले भाग को संतुष्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमें इसी के बारे में बात करनी है। And at the end zero से अनंत में ऐसे कितने x हैं जो उस भाई साहब को संतुष्ट करते हैं। क्या ये बात क्लियर है? चलें तो चलिए डिस्कशन करते हैं इस प्रश्न के हल के बारे में। मतलब अभी अपन ने हल नहीं किया है, अभी अपन देख रहे हैं कि अपन संपूर्ण संख्या रेखा की जगह इसे टुकड़ों टुकड़ों में हल करेंगे। क्या आपको मेरी बात क्लियर है? सो, देखिए सबसे पहले केस नंबर वन, x जो है वो माइनस अनंत से लेकर माइनस एक तक है। ना तो इसमें माइनस अनंत है ना माइनस एक है। क्या आपको यह बात दिखी? पहला जो अंतराल है उसमें x माइनस अनंत से लेकर माइनस एक है। ओके, तो अपन ने इसको ना यहां पर बना भी लिया थोड़ा सा यार। ये जो संख्या रेखा का पार्ट है ये शून्य मान लेते हैं अपन, ठीक है, और ये माइनस एक मान लेते हैं, और ऐसा कुछ है। तो हमने जो अभी जिस जिसे अभी x माना है वो माइनस अनंत से लेकर माइनस एक है, मतलब जो भी जवाब आना चाहिए वो इसी अंतराल में आना चाहिए। क्लियर है क्या? ओके, तो सब जब x माइनस अनंत से लेकर माइनस एक है तो आपने देखा कि मापांक x प्लस वन जो है इसे आप माइनस एक्स प्लस वन लिख सकते हैं और मापांक x को भी आप माइनस एक्स लिख सकते हैं, ऐसा कुछ। प्रश्न क्या था? मापांक x प्लस वन, ठीक है। अब देखो अपन अपने को जो मान निकालना है वो इसे संतुष्ट करने वाला निकालना है।
ठीक, तो अपन ने इसकी जगह ये और इसकी जगह ये रख दिया, क्योंकि x जो है वो माइनस अनंत से माइनस एक है, तो minus x plus one plus minus x तीन से बड़ा होना चाहिए। अब ये तो हुआ यार minus x minus one minus x तीन से बड़ा होना चाहिए, ठीक, उधर भेज दिया, ठीक है, तो ये तो हुआ माइनस दो एक्स, उधर भेजा तो ये हो गया चार, देख लो इस तीन को एक को उधर भेजा तो चार हो गया, ठीक है। आपने पूरे समीकरण को दो से भाग दे दिया, ऋण दो से। अगर ऋण दो से भाग दोगे तो ये तो x हो जाएगा, चार की जगह माइनस दो आ जाएगा और यहां चिन्ह जो है वो ऋणात्मक हो जाएगा, चिन्ह जो है वो ऋणात्मक हो जाएगा। तो अगर चिन्ह जो है वो ऋणात्मक हो जाएगा, सुनने की कोशिश करना, अगर आपने चिन्ह को ऋणात्मक कर लिया है, अच्छा यहां बराबर का चिन्ह तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है, आपने चिन्ह को ऋणात्मक कर लिया तो इससे जवाब यह मिला कि आपका जो x है वो माइनस दो से छोटा होना चाहिए। मतलब आप तो बोल रहे थे कि हम x को माइनस अनंत से लेकर माइनस एक लेंगे, पर इस समीक या इस असमीकरण या इस असमीका को संतुष्ट करने वाला जो x है वो माइनस दो से छोटा होना चाहिए। तो अभी नई कहानी आएगी कि माइनस दो से छोटा होना चाहिए। अब इन दोनों को एक साथ संतुष्ट कराने वाली बात है, x ये भी होना चाहिए और ये भी होना चाहिए। तो यहां से जो जवाब मिलेगा वो केस नंबर वन का जो x मिलना चाहिए वो माइनस अनंत से लेकर माइनस दो कुछ भी हो जाना चाहिए। आप रख के देख सकते हैं, माइनस अनंत से लेकर माइनस दो, आपने माइनस तीन रख दिया तो माइनस तीन प्लस एक का मापांक प्लस माइनस तीन का मापांक, तो माइनस तीन प्लस एक माइनस दो, माइनस दो का मापांक दो और माइनस तीन का मापांक तीन, तीन और दो मिला के पांच। डन। पहला केस ऐसा आया। अभी मैं दूसरे केस को यहीं पर हल करके दिखाता हूं, ठीक है। मतलब दूसरा जो केस है अपन उसे और कहीं हल कर लेते हैं, मतलब थोड़ा सा अलग। केस नंबर दो, अभी इसके सारे हल नहीं हुए हैं। केस नंबर दो, जो x है वो शून्य से बड़ा और एक से छोटा होना चाहिए। जो x से अगला या शून्य से नहीं, माइनस एक से बड़ा और शून्य से छोटा। तीसरा, ये पहला केस था, ये दूसरा केस है। तो यहां पर x जो है वो माइनस एक से बड़ा और शून्य से छोटा होना चाहिए। तो हमें अभी सिर्फ किससे मतलब है, उन सभी x से जो माइनस एक से बड़े हैं और शून्य से छोटे हैं। इसके अलावा हमें किसी भी x से कोई मतलब नहीं है।
इसके बीच का जो भी आंसर आएगा वही हमारा आंसर है। तो जब x माइनस एक से बड़ा है तो ये जो मापांक x प्लस एक आप कह रहे हैं, इसे तो आप मापांक x माइनस एक लिख देते हैं, नहीं इसे आप x प्लस वन लिख देते हैं, है ना। मापांक x प्लस वन को जब x माइनस एक और इसके बीच में, तो आप इसे x प्लस वन लिख देते हैं, तो इसको तो प्लस x प्लस वन लिख देंगे, लेकिन मापांक x को माइनस एक्स ही रहने देंगे, ऐसा कुछ। सो, अब आपके सामने जो असमीका है वो क्या थी? तो सर असमीका जो थी वो थी मापांक x प्लस वन प्लस प्लस कितना, मापांक x तीन से बड़ा होना चाहिए। मापांक x प्लस वन की जगह तो x प्लस वन और इसकी जगह माइनस एक्स लिख दोगे तो क्या ये तीन से बड़ा है? तो x से x गए, क्या एक तीन से बड़ा है? एक तीन से बड़ा नहीं है, तो मैं लिख सकता हूं ये कहानी तो असंभव है। असंभव है मतलब इसका इस अंतराल में कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है। हल क्यों नहीं है? क्योंकि ऐसी कहानी आई है जो संभव नहीं है। जो भी आप यहां पर मान रखोगे माइनस एक और जीरो के बीच में, जो मान रखना चाहो रख सकते हो, उन सभी पर यह असमिका कभी भी सही नहीं होगी। माइनस या एक तीन से बड़ा नहीं है इसीलिए। हां, अगर यहां पर ऐसा आता कि चार तीन से बड़ा है, जैसे मान लीजिए कहीं पर गलती से आ जाए कि चार जो है वो तीन से बड़ा है, तो यह तो हमेशा सत्य है। हमेशा सत्य होने का मतलब होता कि आप यहां पर जो मान रखोगे उसके लिए सही है, तो आपके लिए जवाब जो होता वो माइनस एक से जीरो पूरा हो जाता। ठीक, तो केस नंबर दो का कोई हल नहीं है। केस नंबर एक का तो हमें हल मिला था, लेकिन केस नंबर दो का कोई भी हल नहीं है, आप वेरीफाई कर सकते हैं। केस नंबर दो का तो हल मिला, केस नंबर एक का हल मिला, केस नंबर दो का कोई भी हल नहीं है। अभी तो एक और केस करना है, केस नंबर तीन। केस नंबर तीन कितना है? केस नंबर तीन कहता है कि यार अब जो x है ना, अगर वो जीरो से अनंत हो जाए, मतलब बाकी सब छोड़ दो, आप किसके लिए टेंशन ले रहे हो, बस ये माइनस एक को छोड़ दो, जीरो से अनंत के बारे में बात करो। जीरो पे बराबर का चिन्ह है और अनंत पर आप ऐसे चले जा सकते हैं, कहां तक? अनंत तक। अब आपका क्या जवाब होगा? तो जब x जीरो से अनंत होता है तो ये जो मापांक x प्लस वन अपन लिख रहे थे सवाल में, इसे ऐसा लिख सकते हैं और मापांक x को x लिख सकते हैं। तो अपना जो प्रश्न था वो ऐसा था कि जो x प्लस वन का मापांक है और इसमें जो x प्लस एक्स का मापांक है वो तीन से बड़ा होना चाहिए, तो x plus one plus x तीन से बड़ा होना चाहिए या दो एक्स दो से बड़ा होना चाहिए या x एक से बड़ा होना चाहिए। X x मिला के दो एक्स उधर गया तो एक, x एक से बड़ा होना चाहिए, x एक से बड़ा होना चाहिए। तो भले ही आप जीरो से लेकर एक के बीच का आंसर ले रहे हो, मतलब जीरो से बड़े आंसर ले रहे हो, लेकिन आपका जो x है वो एक से बड़ा होना चाहिए। तो यहां पर जो हल है वो आएगा x belongs to one to infinity. अंतराल अभी भी खुला है क्योंकि यहां पर बराबर का चिन्ह नहीं दिया था। तो पहले केस में जो हल आया, दूसरे केस में जो हल आया और तीसरे केस में जो हल आया, तीनों का आप सम्मिलन ले सकते हैं, मतलब या तो ये वाला केस हो या वो वाला केस हो। तो अगर आप यहां पर हल लिखने की कोशिश करते हैं, अब सुनना मेरी बात, तो आपका जो x है वो पहले वाले केस को संतुष्ट भी करना चाहिए, मतलब माइनस अनंत से लेकर माइनस दो होना चाहिए। यूनियन, यूनियन क्या, दूसरे वाले केस को संतुष्ट करना चाहिए, लेकिन दूसरे केस का तो कोई भी जवाब था ही नहीं, इसीलिए इसको छोड़ दो। तीसरे केस को भी संतुष्ट करना चाहिए, मतलब एक से अनंत होना चाहिए। तो यहां पर जो जवाब है वो एक से अनंत है। आपका ये आंसर है फाइनल। X माइनस दो से छोटा हो जाए या एक से बड़ा हो जाए, आपका फाइनल आंसर है ये। क्लियर है क्या? That is the case. आप इसे नोट कर सकते हैं। मैं वन बाय वन आपको फिर से सारी स्लाइड शो कर देता हूं, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अपन ने इसको ऐसा किया, सबसे पहले ये जो x प्लस वन और एक मापांक x था, इसे दो अंतराल में ब्रेक किया। ठीक, दो अंतराल में ब्रेक करने के बाद मुझे पता चला कि भाई साहब ये जो है ना वो, या हमने इसे अंतराल में ब्रेक किया, तीन अंतराल निकले, ये ये और ये, इन तीनों को अलग अलग तरीके से हल करना है, ऐसे ऐसे और ऐसे। पहले केस में आपने x का मान ऐसे लिया, मापांक x प्लस वन और मापांक x जो है वो तीनों क्षेत्र में अलग अलग तरीके से बिहेव कर रहे हैं, इसीलिए अपन ने इनके टुकड़े करने की कोशिश की और आपको ये इस तरह से हल मिला। चलिए तो आगे बढ़ते हैं यार, उम्मीद है आपको यह प्रश्न समझ में आ चुका होगा और आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। डन है? चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मापांक x प्लस थ्री प्लस x बटा x प्लस दो एक से बड़ा होना चाहिए। क्या आप यहां बोल सकते हैं कि मापांक x प्लस थ्री तीन से छोटा और तीन के बड़े मानों के लिए अलग अलग तरह से बिहेव करेगा? तो मुझे x को दो केस में तोड़ना पड़ेगा कि जब ये तीन से बड़ा है और जब ये तीन से छोटा है।
तो फटाफट आप एक बार इसके दो केस बना के देखिए क्या क्या आपके जवाब हो सकते हैं। देखो, मापांक x plus तीन जो है ना, वो यहाँ ज़रूर आपको दो अलग अलग अंतरालों में प्रश्न को तोड़ने के लिए मजबूर करेगा। लेकिन सबसे पहले अपन इस प्रश्न को सरल करते हैं, मतलब जब भी ऐसी असमीका होती है हम शून्य को एक साइड बनाने की कोशिश करते हैं। मतलब हमें जो प्रश्न में दिया गया है वो कुछ ऐसा है कि मापांक x plus तीन जो है प्लस x और x plus दो एक से बड़ा होना चाहिए। आप इस एक को इधर ला सकते हैं, x plus दो और एक को इधर लाए तो ये माइनस एक, उधर शून्य बनाना। अब लघुत्तम लेने के बाद आप इसे ऐसा लिख सकते हैं, मापांक x plus तीन माइनस एक्स माइनस दो भाग देकर x plus दो शून्य से बड़ा हो। ऐसा क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। तो x से x गया, आपके सामने जो प्रश्न नए रूप में बना है वो कुछ ऐसा है जिसे आपको हल करना है। मापांक x plus तीन माइनस दो divide by x plus two zero से बड़ा है। हमें इसी प्रश्न के बारे में बात करनी बस। ये जो माइनस या एक था ना, इसने हमारी काफी सहायता की, x को x से काट दिया, हम थोड़े से खुश तो हैं। चलिए, तो अब ना हम सबसे पहले ये देखेंगे कि ये जो x plus तीन है ना, ये कैसे बिहेव करता है। तो हमारे सामने जो मुद्दा है वो मापांक वाली कहानी है, क्योंकि मापांक वाली कहानी जब भी आती है हम हमेशा परेशान रहते हैं। तो चूँकि अपन जानते हैं कि मापांक a यदि दिया हो वो दो टुकड़ों में तोड़ा जाता है, a और माइनस ए। कब? जब ये जो a लिखा है या तो वो धनात्मक हो या शून्य हो या फिर वो ऋणात्मक हो। तो मापांक x plus तीन के बारे में अब जब आप बात करेंगे तो मापांक x plus तीन जो है वो ऐसा हो जाएगा, एक तो ये x plus तीन, दूसरा माइनस चिन्ह के साथ x plus तीन। जब ये x plus तीन है इसका मतलब x plus तीन शून्य से बड़ा होना चाहिए, x plus तीन शून्य से बड़ा होना चाहिए मतलब x minus तीन से बड़ा होना चाहिए और x minus तीन से छोटा होना चाहिए। मतलब अभी हम प्रश्न को दो टुकड़ों में तोड़ेंगे, एक x plus तीन और एक तो तीन के पहले या तीन के माइनस तीन के पहले और दूसरा तीन के बाद, माइनस तीन के बाद। अगर ये वाला बिंदु कहीं ना कहीं माइनस तीन है तो मुझे प्रश्न को दो टुकड़ों में तोड़ना पड़ेगा, एक तो माइनस अनंत से लेकर माइनस तीन, दूसरा माइनस तीन से लेकर अनंत।
क्योंकि माइनस तीन से लेकर अनंत में ये x प्लस तीन हो जाता है। X जो है वो माइनस तीन से बड़ा है, कहां तक बड़ा है? अनंत तक बड़ा है। दूसरा x माइनस तीन से छोटा है, कहां तक छोटा है? माइनस अनंत तक छोटा है। तो प्रश्न के अंदर दो केस बनेंगे। केस नंबर वन, ठीक है, केस नंबर वन क्या कह रहा है? केस नंबर वन कह रहा है, केस नंबर वन, x जो है वो माइनस अनंत से लेकर माइनस तीन है। X जो है वो माइनस अनंत से लेकर माइनस तीन है। ओके, तो जब x माइनस अनंत से लेकर माइनस तीन है तो मापांक, ये वाला अपन हल कर रहे हैं पहले ना, मापांक x प्लस तीन जो है उसे माइनस एक्स प्लस तीन लिखा जा सकता है जब x माइनस तीन से छोटा है, या आप इसे ऐसे लिख सकते हैं कि हम ये वाला पार्ट पहले हल कर रहे हैं। उस केस में मापांक x प्लस तीन जो है वो हो जाएगा माइनस एक्स प्लस तीन। ठीक है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम ये वाली असमिका को फिर से लिख लेते हैं। हमें यही तो प्रश्न हल करना है ना, x प्लस तीन माइनस दो डिवाइड बाई एक्स प्लस दो शून्य से बड़ा होना चाहिए, यही प्रश्न है अपना। अपन इसे सरल किया था, बिल्कुल सरल किया था, देख लो एक बार। ओके, अब x प्लस तीन की जगह माइनस एक्स प्लस तीन, so can I write down minus x plus तीन माइनस दो डिवाइड बाई एक्स प्लस दो जीरो से बड़ा होना चाहिए, या फिर माइनस एक्स माइनस पांच एक्स प्लस दो जीरो से बड़ा होना चाहिए। ओके, आप यहां से माइनस चिन्ह को बाहर निकालेंगे, निकाल लिया तो यहां पर तो बचा x प्लस पांच और यहां x प्लस दो जीरो से बड़ा होना चाहिए। माइनस चिन्ह को हटाना पड़ेगा, माइनस चिन्ह को हटाने का तरीका क्या है, दोनों जगह माइनस एक का गुणा कर दो। माइनस एक का गुणा करते ही ये जो असमिका है वो इधर तो x प्लस पांच बटा एक्स प्लस दो हो जाएगी, लेकिन इधर भी जीरो रहेगा, लेकिन यहां जो चिन्ह है वो बदल जाएगा। अब आपको इसे हल करके देखना है। तो वन बाय वन अपने सामने दो केस है छोटे छोटे। पहला x प्लस पांच और x प्लस दो कहां कहां शून्य होते हैं, तो क्या आप बता सकते हैं x प्लस पांच कहां शून्य होता है? तो सर x प्लस पांच जो है वो x बराबर पांच पर शून्य होता है, है ना, x बराबर माइनस पांच पर, और x प्लस दो जो है वो x बराबर माइनस दो पर शून्य होता है। तो हमने माइनस पांच और माइनस दो को लिखने की कोशिश की, माइनस पांच छोटा बिंदु होता है, माइनस दो बड़ा बिंदु होता है। ये अनंत की कहानी है, ये ऋण अनंत की कहानी है। ओके, क्लियर है क्या?
हम, मैंने बताया अभी कि ऐसे मोड़ना है, वेवी वक्र विधि, वेवी कर्व विधि। माइनस दो किसकी वजह से आया? X प्लस दो की। इसकी घात कितनी है x प्लस दो की? पूरे की अगर घात देखी जाए तो एक विषम घात है, क्रॉस करा दो, ठीक है। उसके बाद गए माइनस पांच, माइनस पांच किसकी वजह से? X प्लस पांच। X प्लस पांच की घात कितनी है? विषम है, फिर से देख लो यहां पर भी घात एक ही है, क्रॉस करा दिया। आपको यह चाहिए ऋणात्मक, मतलब जीरो से छोटा, तो जीरो से छोटा तो ये वाले भाग में ऊपर धनात्मक है, धनात्मक है। सो अल्टीमेटली हमारा जो जवाब यहां से मिला वो ये मिला कि x जो है वो माइनस पांच से माइनस दो होना चाहिए। पर यह जवाब पूरी तरह से नहीं है, क्योंकि आपके सामने अभी तो ये वाली कहानी भी है ना। आपको इसे और इसे दोनों को एक साथ संतुष्ट कराकर देखना पड़ेगा। तो देखना, परंतु यहां पर एक बात और आप ध्यान रख लीजिए, परंतु क्या है कि x जो है वो माइनस अनंत से माइनस तीन तक ही है। मतलब आपके सामने ये जो जवाब है ना, हल करने के बाद बोल रहा है कि भाई साहब माइनस पांच से माइनस दो जो मन करे वो x ले लो, लेकिन x बोल रहा है कि मैं माइनस पांच से माइनस दो को नहीं जानता, मैं माइनस तीन से छोटा हूं। अब आप बताओ आप क्या मान दोगे? तो फाइनली आपने यहां पर एक संख्या रेखा फिर से बनाई, जो जो बिंदु आपको दिए उन बिंदुओं के बारे में बात कर लो। पहला तो केस है कि x माइनस पांच से माइनस दो के बीच में होना चाहिए, तो यहां कहीं माइनस पांच और यहां कहीं माइनस दो बना लो। X इन दोनों के बीच में होना चाहिए, तो अपन ने जो x है वो इन दोनों के बीच में इस तरह से बना दिया। ना तो यहां माइनस पांच है ना माइनस दो है, कहीं भी बराबर वाली जानकारी नहीं है। आफ्टर that दूसरा वाला भाग बोल रहा है कि माइनस तीन से अनंत, माइनस तीन कहां होगा? तो माइनस तीन जो है वो माइनस दो के इधर साइड होगा, इससे छोटा होना चाहिए कहां तक? अनंत तक या ऋण अनंत तक, ऋण अनंत यहां पर है। अब इन दोनों का कॉमन क्षेत्र चाहिए, दोनों नहीं, दोनों का कॉमन क्षेत्र, दोनों का कॉमन क्षेत्र कौन सा हो सकता है? तो दोनों का जो कॉमन क्षेत्र है वो इतना इतना ही है। तो भाई साहब इन दोनों की मदद से जो x का मान आया वो आया, x जो है वो माइनस पांच से माइनस तीन है। यह पहला केस है, अभी तो सिर्फ केस नंबर वन हल हुआ है, ठीक है, इसमें घबराने की बात नहीं, अभी केस नंबर वन हल हुआ है। केस नंबर दो अभी और बाकी है। केस नंबर दो क्या कहेगा? केस नंबर दो कहता है, ये पुराना प्रश्न है, केस नंबर दो कहता है कि यार अभी ना आपका जो x है वो माइनस तीन से बड़ा भी होगा, ये आप कर चुके हैं, माइनस तीन से छोटा, अभी ये बाकी है। तो केस नंबर दो हमारा जो शुरू होता है वो ये कहता है, case number two, case number two, कि x जो है वो माइनस तीन से बड़ा है या फिर x माइनस तीन से अनंत है। माइनस तीन के बराबर भी हो सकता है, वो जो बराबर वाला चिन्ह है अपन यहां लेते हैं, यहां नहीं लेते। आप चाहो तो यहां भी ले सकते हो, इसमें कोई चिंता की बात नहीं, मतलब दोनों में से कहीं एक ले लो। खैर मापांक के बारे में अपन डिस्कस कर चुके हैं। ओके, तो यहां से सबसे पहली बात तो ये डिसाइड हो रही है ना कि x माइनस तीन से अनंत है, मतलब जो भी हल आएगा वो माइनस तीन से अनंत के बीच में ही आ सकता है। इस केस में जो मापांक x प्लस तीन है, मापांक x प्लस तीन है, आप इसे x प्लस तीन लिखते हैं, और जब इसे x प्लस तीन लिखते हैं तब आपका जो प्रश्न था वो ऐसा था, मापांक x प्लस तीन माइनस दो divide by x plus two zero से बड़ा होना चाहिए। प्रश्न तो यही था अपना अल्टीमेटली। अब मापांक x प्लस तीन की जगह आप साफ साफ x प्लस तीन लिख सकते हैं, तो x प्लस तीन माइनस दो बटा x प्लस दो जीरो से बड़ा होना चाहिए, और अगर मैं इसे काट मतलब कैंसिल करूं तो x plus one x plus two zero से बड़ा होना चाहिए। ठीक है, क्लियर है। अब इसे भी हल कर लेते हैं। तो इसे हल जब करने जाएंगे तो सबसे पहले ये देखो कि ये जो x प्लस वन है, x प्लस वन कहां शून्य हो रहा है, x बराबर माइनस वन पर। X प्लस टू जो है वो कहां शून्य हो रहा है, x बराबर माइनस टू पर। सो अल्टीमेटली यहां से आपके सामने दो बिंदु मिले, माइनस वन और माइनस टू, ये माइनस वन, ये माइनस टू। आपको देख लिया आपने कि इन दोनों की जो घातें हैं वो एक है, x का गुणांक भी एक है, तो अपना फोटो फिर से ऐसा बन जाएगा। इसके ऊपर पॉजिटिव, इसके ऊपर पॉजिटिव, इसके नीचे नेगेटिव। आपको चिन्ह क्या मिला है, पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब माइनस दो से अनंत, माइनस मतलब माइनस दो के पहले वाले भागों के लिए और एक से बड़े वाले भागों के लिए। आपको चाहिए पॉजिटिव वाला पार्ट, नेगेटिव वाला नहीं। X जो है वो माइनस अनंत से लेकर माइनस दो होना चाहिए, यूनियन माइनस एक से लेकर अनंत होना चाहिए। पर यह भी जवाब नहीं है, जवाब तो इसको एग्री करना चाहिए ना। तो अब इसे और इन दोनों को एक साथ बनाने की कोशिश करते हैं। आइए, x माइनस तीन से बड़ा हो, ये बात क्लियर है, तो माइनस तीन यहां पर है, माइनस तीन और माइनस तीन से बड़ा हो मतलब x ऐसा होना चाहिए।
ठीक है, ठीक है। पहला जो भाग यहां बोल रहा है वो ये बोल रहा है कि माइनस दो से आप माइनस अनंत तक जा सकते हैं। देखिए x माइनस तीन के बराबर है, क्या माइनस दो के बराबर है? नहीं है, तो माइनस दो का गुला, गोला जो है वो खुला छोड़ा। माइनस दो से छोटे अंतराल के लिए x जो है वो ऐसा होगा। अब इन दोनों का जो लाल और काले का जो कॉमन क्षेत्र है वो ऐसा है, बिल्कुल। तो माइनस तीन से माइनस दो, माइनस दो का गोला खुला है और माइनस तीन का बंद है। लेकिन अभी ये वाली कहानी और बची है, माइनस एक से अनंत, तो माइनस एक से अनंत वाले को भी प्लॉट करना पड़ेगा। माइनस दो के बाद कहीं माइनस एक आएगा, तो माइनस एक से अनंत मतलब ये वाली कहानी। तो अब लाल और ये वाली जो रेखा है इन दोनों का कॉमन क्षेत्र, देखिए या तो ये हो जाए या फिर ये हो जाए, लेकिन दोनों हो तो इसके साथ, ये हो तो भी इसको संतुष्ट करे, ये हो तो भी इसको संतुष्ट करे। तो ये वाला पार्ट इसको संतुष्ट करे तो दोनों के मिलके जवाब ये। अब ये वाला पार्ट इसको संतुष्ट करेगा तो माइनस एक से बड़े मान मतलब माइनस एक से अनंत, ये आपका एक्स है। क्लियर? बिल्कुल क्लियर, डन। अरे कोई परेशानी, कोई समस्या, कोई दिक्कत तो नहीं है? अगर दिक्कत है तो कमेंट कर सकते हो। एक तो जवाब ये, पहला जवाब ये, इन दोनों की मदद से आपको जवाब देना है। ओके, तो अपन जवाब लिखना शुरू करें। चलो शुरू करते हैं। हल, अभी आपको और भी मजा आएगा हल लिखने में, देखना थोड़ा सा जरूर आएगा। अब जब आप इसका हल लिखने जाएंगे तो आपको हल क्या मिलेगा, पहला x बिलोंग्स टू, पहला हल क्या था जो अपन ने निकाला था, माइनस पांच से लेकर माइनस तीन, दोनों का जो गोला है वो खुला है, माइनस पांच से लेकर माइनस तीन, माइनस पांच से माइनस तीन दोनों का गोला खुला। बाद वाले को यूनियन में लिख दो, कैसे? माइनस बाद वाला क्या है, माइनस तीन से लेकर माइनस दो, ये इसका हल है लेकिन अभी जवाब नहीं था। माइनस तीन से माइनस दो यूनियन एक से लेकर अनंत, तो इसे अपन ने लिखा माइनस तीन से माइनस दो यूनियन एक से माइनस एक से लेकर अनंत, लेकिन यहां पर जो ब्रैकेट है वो बंद वाला था। क्या यह जवाब सही है? आप अपनी किताब में देखिए, यह जवाब शायद आपको ना मिले क्योंकि इसे अपन थोड़ा और भी तरीके से लिख सकते हैं। समझने की कोशिश करो। आप माइनस पांच से माइनस तीन तक गए, है ना। मैं आपको दिखाता हूं बढ़िया चल के। मैं माइनस पांच से माइनस तीन तक गया, फिर माइनस तीन से माइनस दो तक गया। इसका मतलब क्या है, मैं माइनस पांच से माइनस दो तक गया, यही हुआ ना। तो इन दोनों को मिलाकर क्या ऐसे लिखा जा सकता है कि मैं माइनस पांच से माइनस दो तक गया? बिल्कुल। पर इसमें एक चीज और देख लेना कि माइनस तीन ऐसा तो नहीं आपने छोड़ दिया, तो माइनस तीन ये वाले अंतराल में नहीं था लेकिन ये वाले में तो था, इसका मतलब माइनस तीन इंक्लूड हो चुका है। यूनियन माइनस एक से लेकर अनंत, that can be the answer in your text book. हालांकि जवाब ये भी हो सकता है, जवाब ये भी हो सकता है, और एक और तरीके से जवाब हो सकता है। कैसे? आप देखिए माइनस पांच से माइनस दो जा रहे हैं, फिर माइनस दो से माइनस एक के बीच का अंतराल छोड़ने के बाद माइनस या अनंत तक जा रहे हैं। अब इसको अगर आप फोटो पर बनाकर देखोगे तो आपको ऐसा डायग्राम दिखेगा, ये माइनस पांच, ये माइनस दो, तो यहां से यहां पहुंचे और उसके बाद माइनस एक से अनंत गए। तो अगर मैं इसको सीधा सीधा ऐसे लिख दूं कि ये जो x है वो माइनस पांच से अनंत गया, बस उसमें ये वाला अंतराल घटा दो, तो कहां से कहां तक, माइनस दो से अनंत, माइनस दो से माइनस एक। अब क्या माइनस दो जवाब के अंदर है? नहीं है, मतलब जिसको घटा रहे हैं उसमें माइनस दो घट जाना चाहिए, तो माइनस दो पर भी ब्रैकेट क्लोज, उसी तरह माइनस एक पर भी bracket close, that can be the answer again. ये है बहुत मजे की बात, ठीक है, बहुत <laughs> मजे की बात है ये। जब x घूमता है ना, मतलब अभी तक आपने क्या देखा था, ये रेखा देखी थी, x का मान एक देखा था, दो देखा था, तीन देखा था, चार देखा था, लेकिन जब x पूरी संख्या रेखा पर घूमता है तो ये बहुत डांस करवाता है, बड़े मजे आते हैं ऐसे सवालों को हल करने में। डन। कोई समस्या परेशानी चाहो तो इस प्रश्न को एक बार फिर से देख लो। प्रश्न ऐसा था, बिल्कुल था, हमने उसे थोड़ा सिंपल किया, एक को उधर पहुंचाया, फिर मापांक वाले भाई साहब को देखा कि आप चाहते क्या हो, उनने कहा कि मैं माइनस तीन और तीन के बीच लड़ाई, माइनस तीन के आसपास लड़ाई करना चाहता हूं। उन्होंने लड़ाई की और प्रश्न को दो भिन्न भिन्न केस में तोड़ दिया। ठीक ठीक, एक केस तो ऐसा था जिसमें माइनस तीन से छोटे सारे मान थे, दूसरा जो केस था उसमें तीन से माइनस तीन से बड़े मान थे, और इन दोनों को हल कराने के लिए हमें फिर से एक लड़ाई करवानी पड़ी। डन है यार, चलो फिर next move to the next question.
निम्नलिखित असमीका निकाय को हल कीजिए। निकाय का मतलब दो असमीका है और दोनों को एक साथ हल करना है। देखिए, जब मापांक वाले सवाल थे ना, तब भी दो अलग अलग असमीका बनी थी, उसे भी निकाय कह सकते हैं, लेकिन उसे अपन ने एक ही सवाल में निरूपित करके देखा था। मतलब इसके पहले जो सवाल था मैं आपको फिर से दिखा देता हूं, यह प्रश्न एक ही प्रश्न था, यहां दो अलग अलग असमीका दी है क्या नहीं, लेकिन फिर भी दो अलग अलग केस बने और निकाय बना, मतलब दो अलग अलग असमिकाएं। यहां पर दो अलग अलग असमिकाएं आपको ऑलरेडी दी हुई है, इसे आपको हल करना है। और वास्तव में यहां पर कुछ नहीं है सिवाय वेवी कर्व विधि के। तो एक बार फिर से इस विधि को आपको देखना है। आपके सामने दो असमिका है, असमिका नंबर एक जो दी है वो यहां पर और यहां पर, इन दोनों को मिलाने वाला, मतलब ऐसा एक्स जो पहले वाले को भी संतुष्ट करे और ऐसा एक्स जो दूसरे वाले को भी संतुष्ट करे, हमें दोनों निकाल के देना है। सिर्फ वो एक्स जो पहले वाले को संतुष्ट करे वो हमारा जवाब नहीं है, सिर्फ वो जो दूसरे वाले को संतुष्ट करे वो भी हमारा जवाब नहीं है, वो एक्स जो पहले और दूसरे दोनों को संतुष्ट करेगा असमीका निकाय में, वही हमारा हल होता है। इसीलिए पुराने वाले सवाल को हम पूरी तरह से निकाय नहीं कह सकते, क्योंकि वहां पर जो एक्स था वो या तो पहले केस को या दूसरे केस को हल करे, अपन हल लिख रहे थे। यहां पर एक और दो दोनों को हल करना चाहिए। तो आप सबसे पहले देखो कि आपको असमिका क्या क्या दी गई है। ठीक है, पहला जो असमिका दी है वो है x बटा दो एक्स प्लस एक ग्रेटर देन और इक्वल टू वन बाय फोर, पहला पार्ट। दूसरा जो पार्ट है वो है छह एक्स भाग दे दो चार एक्स माइनस एक लेस देन और equal to one by two, ये दूसरा पार्ट है भाई साहब। ठीक, अब आपको इसे भी हल करना, इसे भी हल करना। आइए मैं वन बाय वन आपको दोनों हल करके दिखाता हूं। ठीक, तो अपन सबसे पहले हल कर रहे हैं असमीका क्रमांक एक। अब इसे हल करने के लिए अपन क्या करेंगे, तो सबसे पहले असमीका लिखेंगे x बटा दो एक्स प्लस एक greater than equal to one by four. तो ये दिया x बटा दो एक्स प्लस एक ग्रेटर देन और equal to one by four. देखिए, अगर आप इस बात को लेके पूरी तरह संतुष्ट हैं कि जो संख्या है वो धनात्मक है तो आप उसे गुणा कर सकते हैं, चिंता की बात नहीं है। ये जो चार है वो धनात्मक है, हमें दिखता है। अगर चार धनात्मक है तो अपन सीधा सीधा इसको यहां गुणा कर सकते हैं, चिंता की बात नहीं है। बच जाएगा एक, इस एक को इधर ले आओ, हमें इस साइड जीरो बनाना होता है। जब भी अपन असमिका की बात करते हैं हमें यहां पर क्या बनाना होता है, जीरो। एक को इधर लाने से असमिका का चिन्ह परिवर्तित नहीं होगा। उसके बाद हम लघुत्तम लेंगे तो चार एक्स माइनस दो एक्स प्लस एक और यहां पर दो एक्स प्लस एक ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो।
ठीक है, अब इसे हल करने पर हमें क्या मिलेगा? थोड़ा सा सवाल को अगर आप ध्यान से देखो तो चार एक्स में से दो एक्स गए तो दो एक्स माइनस एक बटा दो एक्स प्लस एक ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। अब इसमें आप सब इतना कर लिया, उसके बाद आपने देखा कि क्या अंश और हर में रेखिक गुणनखंड है, हैं, लेकिन क्या x का गुणांक एक है? नहीं है। तो हमें x का गुणांक एक बनाना है। तो क्या ऊपर वाले समीकरण को आप दो से भाग दे सकते हैं? दे सकते हैं। नीचे वाले को भी दो से भाग दे सकते हैं, दे सकते हैं। दो से भाग देने पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये हो जाएगा x minus one but एक बटा दो और x plus one by two greater than और इक्वल टू जीरो। इसका जो जवाब है वो ऐसा है कि ये जो x minus एक बटा दो है, है ना, ये जो x minus एक बटा दो है ये कहां शून्य होता है सर? तो ये जब शून्य होगा x बराबर एक बटा दो पर। और दूसरा x plus एक बटा दो कहां शून्य होगा? ये शून्य होगा x बराबर माइनस एक बटा दो पर। ओके, तो हमने इन दोनों बिंदुओं को मिलाकर बना लिया, मतलब एक संख्या रेखा पर इन दोनों बिंदुओं को निरूपित करने की कोशिश है। ये अनंत है, ये माइनस अनंत है। तो पहला बिंदु एक बटा दो, दूसरा माइनस एक बटा दो। क्या दोनों की घात एक है? बिल्कुल है, मतलब विषम घात है। आपको समघात वाला सवाल है भी नहीं वैसे। अपन ने इसको यहां से ऐसे क्रॉस करा दिया, इसके ऊपर पॉजिटिव, इसके ऊपर पॉजिटिव, इसके नीचे नेगेटिव, मतलब ये एक्स अक्ष के ऊपर चीजें पॉजिटिव रहेगी, नीचे नेगेटिव रहेगी। परंतु एक चीज यहां ध्यान रखनी है, चूंकि बराबर का चिन्ह दिया है, उस बिंदु को भी लेना है जो अंश की वजह से आया है। अंश की वजह से कौन सा बिंदु आया है? इसकी वजह से आया है x बराबर एक बटा दो, मतलब ये जो बिंदु है उसे इंक्लूड करना है, इंक्लूड करना है मतलब ये हल में होगा, और इस वाले बिंदु को हटाना है क्योंकि ये माइनस एक बटा दो हर की वजह से आया है। तो एक बटा दो जो कि अंश की वजह से आया है उसको आप लिख सकते हैं या उसे लिखेंगे हल के अंदर, लेकिन ये वाले बिंदु को हल के अंदर नहीं लिखेंगे। मतलब यहां पर जो आपका हल दे रहा है आपको जीरो या जीरो से बड़ा चाहिए, मतलब धनात्मक मान, धनात्मक मान, ये वाला और वो वाला। तो यहां पर आप जो हल लिखने की कोशिश करेंगे उसे बड़े ध्यान से देखिए, थोड़ा सा आपको मतलब ट्रेंड में बदलाव दिखेगा। X जो है धनात्मक कहां से, यहां से लेकर एक बटा दो तक, तो सर माइनस अनंत से लेकर माइनस एक बटा दो तक, परंतु माइनस एक बटा दो हल के अंदर नहीं लिखना है तो माइनस एक बटा दो अपन ने हल से हटाया, यूनियन एक बटा दो से अनंत तक। अब एक बटा दो जो है वो हल क्षेत्र के अंदर आता है, इसलिए ऐसा अनंत पर सदैव खुला अंतराल रहेगा, तो इसका जो हल है वो इतना है। पर अभी सिर्फ इसी से काम नहीं होगा, अभी तो दूसरा वाला भाग भी करना है। आप इसे फटाफट नोट कर सकते हैं। चलिए अगला वाला सॉल्व करते हैं। फिर अगला वाला क्या कहता है? अगला वाला कहता है कि भाई साहब छह एक्स बटा चार वाई या छह एक्स बटा चार एक्स माइनस एक, एक बटा दो से छोटा होना चाहिए। तो अपन ने इस वाली असमिका को लिखने की फिर से कोशिश कर ली कि हमें दूसरी वाली जो असमिका दी है, असमिका नंबर दो, ये क्या थी? ये छह एक्स को जब चार एक्स से भाग दिया था तो एक बटा दो आया था। ये दो को इधर गुणा कर सकते हैं, फाइनल है क्या? ठीक है, दो को इधर गुणा किया तो कितना मिला सर? फटाफट फटाफट यार, दो को अगर इधर गुणा किया तो छह दूनी बारह, बिल्कुल सही है। छह एक्स माइनस वन, एक, एक को इधर ले आए, तरीका अभी भी वही है, चार एक्स माइनस एक माइनस एक बटा या माइनस एक ऐसा, ठीक है, ओके, माइनस चार एक्स माइनस वन और ये चार एक्स माइनस वन जीरो से छोटा। देखना बारह में से चार एक्स गए तो आठ एक्स, हाँ जी, प्लस वन और ये चार एक्स माइनस वन जीरो से छोटा। Okay, so now if we talk about, मानते देखो ध्यान से यार, यहां पर जो गुणनखंड है वो सारे के सारे रेखिक गुणनखंड है, मतलब x की घात एक है। अब उसके बाद अगर मैं यहां पर भाग दे दूं किससे, चार से या आठ से, ऐसा क्यों करना पड़ेगा? देखो इसका जो इसका जो गुण, गुणा गुणा गुणांक है x का वो एक बनाना पड़ेगा, तो इसे आप आठ से भाग दे सकते हैं, कोई चिंता की बात नहीं है। यहां जीरो है ना, मतलब यूं समझो कि आपने दोनों साइड आठ से भाग दे दिया, फर्क पड़ा क्या जीरो को? कुछ नहीं पड़ा। तो ये हुआ x plus one by eight और यहां पर सेम कॉन्सेप्ट से x minus one by four. Now let's discuss the concept. Concept ऐसा है कि आपका जो x है वो x plus one by eight divide by x minus one by four zero से छोटा होना चाहिए। क्या चेक करते हैं? सबसे पहले ये चेक करते हैं कि x जो है या अंश वाली कहानी और हर वाली कहानी कहां कहां शून्य होती है। तो x बराबर माइनस वन बाई एट। दूसरा x minus one by four कहां शून्य होता है, तो x बराबर वन बाय फोर। ओके, ठीक है। अब इसका अपन इसका आरेख बनाएंगे तो माइनस वन बाई एट और वन बाई फोर के बारे में आप क्या कह सकते हैं?
ये माइनस अनंत है, ये अनंत है, चिंता की बात नहीं है। माइनस वन बाय एट, छोटा सा बिंदु होगा एक यहां कहीं, माइनस वन बाय एट और वन बाय फोर यहां कहीं होगा। जैसा अभी तक आपने आरेख बनाया वैसा ही यहां पर घात वात सबकी विषम है तो ऐसे ही घूम जाएगा। अब हमें चाहिए जीरो से छोटा, इसके ऊपर पॉजिटिव, ऊपर पॉजिटिव, नीचे नेगेटिव। आपको x zero से छोटा चाहिए, मतलब आपका जो x होना चाहिए वो माइनस एक बटा आठ से एक बटा चार तक होना चाहिए। क्या आप इस बात को समझ चुके हैं? कहां से कहां तक? यहां से यहां तक। ब्रैकेट खुला क्यों है? क्योंकि असमीका में कहीं भी बराबर वाला चिन्ह नहीं है, लेस देन वाली असमीका है। तो पहला वाला हल तो ये है, मतलब दूसरा वाला हल तो ये है और पहला वाला हल ये है। इन दोनों की मदद से आपको इस असमीका को हल करना है, ठीक। तो इन दोनों की मदद से अपन इसका आंसर निकालेंगे। तो आपको जो दो हल मिले वो कौन-कौन से मिले हैं? पहला तो x माइनस अनंत से माइनस एक बटा दो यूनियन एक बटा दो कॉमा अनंत। दूसरा जो हल मिला वो कौन सा मिला है? x जो है वो माइनस एक बटा दो से एक बटा चार तक होना चाहिए। क्या ये दोनों ही केस आपको मिले? देख लो, माइनस एक बटा आठ से एक बटा चार और ऐसा ऐसा कुछ, ठीक है, ठीक है। अब हम इन दोनों को संख्या रेखा पर बनाएंगे, क्योंकि ये असमीका निकाय है। ये वाला हल किसका था? ये असमीका एक का हल था। किसका था ये सर? असमीका एक का हल था, हाँ। और ये वाला हल किसका था? ये असमीका दो का हल था। अब जब हम निकाय की बात करते हैं तो असमीका एक और असमीका दो का जो हल है वो दोनों एक साथ सही होने चाहिए। मतलब जब मैं हल निकालूंगा तो उस पर ये वाली पहली वाली असमीका और दूसरी वाली असमीका दोनों सही होनी चाहिए, इसीलिए अपन इन दोनों का कंबाइन आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। ओके, जो जो बिंदु दिए हैं उनको डिसाइड कर लीजिए। माइनस अनंत ये है और अनंत ये है। माइनस अनंत से एक बटा दो, एक बटा दो अपन यहां कहीं मान ले, एक बटा दो खुला ब्रैकेट है क्या? माइनस एक बटा दो खुला है, खुला है, तो माइनस अनंत से माइनस एक बटा दो आपने ऐसा बनाया कि यहां से यहां तक हल होगा। एक बटा दो से अनंत, एक बटा दो जो है वो यहां कहीं मान लेते हैं। एक बटा दो से अनंत आरेख ऐसा है, एक बटा दो पर अंतराल बंद है इसलिए इस गोले को बंद कर दिया, ठीक। सारे के सारे कॉन्सेप्ट फंडामेंटल सेम है। माइनस एक बटा आठ, माइनस एक बटा आठ क्या माइनस एक बटा दो से बड़ा है या छोटा है? मतलब ये किधर आएगा? मतलब अगर ये माइनस एक बटा दो है तो माइनस एक बटा आठ कहाँ आना चाहिए? तो देखो यार, माइनस एक बटा आठ ना माइनस एक बटा दो से बड़ा है। क्यों बड़ा है? आप चाहो तो दोनों साइड माइनस एक माइनस एक का गुणा कर दीजिए, तो एक बटा आठ एक बटा दो से छोटा है, ये बात सही है। अगर फिर भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप एक काम कर दीजिए, पूरी असमिका में आठ का गुणा कर दीजिए, तो यहां तो हो जाएगा एक और यहां हो जाएगा चार, मतलब चार एक से बड़ा है। तो उसी तरह से मतलब इस कॉन्सेप्ट से अपन ने यहां बोल दिया कि माइनस एक बटा आठ माइनस एक बटा दो से बड़ा है, तो माइनस एक बटा आठ माइनस एक बटा दो से बड़ा है, तो यहां कहीं मान लेते हैं एक बटा चार एक बटा दो से छोटा होगा। एक बटा दो का मतलब एक के दो टुकड़े, एक बटा चार के मतलब एक के चार टुकड़े, ये ऐसा आएगा। और आपका जो दूसरा वाला हल है वो इन दोनों का हल है। देखो यार, ये असमिका एक का हल था, ये भी असमिका एक का हल था और ये दो का हल था। आपको वो x चाहिए जो पहली वाली असमिका को भी संतुष्ट करे और दूसरी वाली असमिका को भी संतुष्ट करे। ऐसा कोई x है क्या? इसके साथ और इन दोनों को संतुष्ट करने वाला एक साथ ऐसा कोई x है? कोई नहीं है, क्योंकि जो इसमें आ रहा है वो इसमें नहीं आ रहा, जो इसमें आ रहा है वो इसमें नहीं आ रहा। मतलब इन दोनों का अगर अपन सर्वनिष्ठ लेंगे तो कोई भी x नहीं मिलेगा। मतलब इसका जो हल है वो एक रिक्त समुच्चय है। हल क्या है? रिक्त समुच्चय। भले ही आपने बहुत बड़े बड़े जवाब निकाले हैं, लेकिन इसका आंसर है कि ऐसा कोई भी x नहीं है जो पहली और दूसरी असमिका को संतुष्ट कर ले। जवाब क्यों? क्योंकि पहली यहां पर सही है और यहां पर सही है, लेकिन दूसरी इस उन इन दोनों अंतराल में सही नहीं है। दूसरी यहां सही है पर यहां पर पहली सही नहीं है, तो दोनों का सर्वनिष्ठ शून्य आया। इस तरह से आपके यहां शून्य मतलब एक रिक्त समुच्चय। चलिए यार, तो बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की तरफ। आप इसे देख सकते हैं, इस प्रश्न को एक बार फिर से समझ सकते हैं। उम्मीद है आपको यहां पर कोई दिक्कत नहीं होगी। आपके सामने पहली असमिका थी, आपने इसको ऐसे लिखा और इसे इधर लेकर आ गए, चार एक्स हुआ और चार एक्स में से ये गए तो दो एक्स माइनस एक और यहाँ पर दो एक्स प्लस एक। तो यहाँ पर असमिका में बड़ा वाला चिन्ह था, इसलिए ऐसा ऐसा कुछ आपको देखने को मिला। ठीक है, उसके बाद यहां पर लेस देन है तो 12, 12 में से चार गए तो आठ, आठ माइनस माइनस एक तो ये हो गया प्लस एक। ठीक है, आठ प्लस एक और उसके बाद यहां से आपको मिलता है चार प्लस चार एक्स माइनस एक और इसे आपने हल किया तो आपको ये अंतराल मिला और दोनों का कोई भी हल आपका हल क्षेत्र नहीं है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कैसा? वो ऐसा, कैसेट बनाने वाली किसी कंपनी के लागत एवं राजस्व फलन क्रमशः सी एक्स और आर एक्स दिए गए हैं, जहां एक्स एक सप्ताह में निर्मित किए गए व बेचे गए कैसेटों की संख्या है। कुल कुछ लाभ अर्जित करने के लिए कंपनी द्वारा कितनी कैसेट बेचना या अवश्य बेचे जाने चाहिए। देखिए प्रश्न है कि कोई एक कंपनी है, पहले समझ लो, कोई एक कंपनी है जो कैसेट बनाती है, और कोई भी कंपनी जब कुछ भी प्रोडक्ट बनाती है तो एक तो लगती है लागत, दूसरा मिलता है दाम। ठीक है, मतलब राजस्व और लागत मतलब कॉस्ट और रेवेन्यू। अब कॉस्ट रेवेन्यू का मतलब है कि आपने कैसेट को बनाने में कितने पैसे लगाए, ठीक है, और उस कैसेट को बनाने में, बेचने में आपने कितने पैसे कमाए। जैसे मान लीजिए कैसेट को बनाने में एक रुपए लगा और दो रुपए में बिक गई, तो फायदा एक रुपए का हुआ, और हर कंपनी यही चाहती है। तो बेसिकली जो भी यहां पर आपको यह बोला है कि एक सप्ताह में मान लीजिए उनने हजार कैसेट बनाई, हो सकता है वो एक सप्ताह में सौ कैसेट बनाए, तो उन उन एक सप्ताह में बनाई गई कैसेटों की जो संख्या है उसका जो राजस्व है वो इस फलन के अकॉर्डिंग, या उसका जो लागत है वो इस फलन के अकॉर्डिंग वेरी करता है। सी एक्स बराबर सी एक्स मतलब कॉस्ट जो है वो इस फलन के अकॉर्डिंग वेरी करती है छब्बीस सौ या छब्बीस हजार प्लस तीन एक्स। मतलब जैसे उदाहरण के लिए आपने एक सप्ताह में सिर्फ एक कैसेट बनाई, ठीक है, तो एक्स का मान एक, तो छब्बीस हजार तीन रुपए लगेंगे। अगर आपने एक सप्ताह में चार कैसेट बनाई, ठीक है, तो आपने अगर एक सप्ताह में चार कैसेट बनाई तो आपको यहां पर चार रख दोगे तो छब्बीस हजार बारह या तीस एक्स है, तीन नहीं तो तीस रख दोगे, बेसिकली छब्बीस हजार गुणा चार गुणा तीस, तो छब्बीस हजार एक सौ बीस रुपए लगेंगे। तो ये एक्स का मान है कैसेट के, कैसेट की बनाई गई संख्या एक सप्ताह में, उसके अकॉर्डिंग आपको लागत पता चल जाती है, ठीक है। और वास्तव में ऐसा होता है, एक आ, मतलब बहुत सारी कंपनियां मैथमेटिकल मॉडलिंग पे काम करती है। दूसरा दिया है आपको आर एक्स। आर एक्स का मतलब है कि उन कैसेटों को बेचने पर आपको कितने दाम मिले। अब देखो, मान लो आपने एक कैसेट बनाई तो आपको पैसे लगे छब्बीस हजार तीस रुपए। एक्स का मान एक रखोगे तो छब्बीस हजार प्लस तीस, छब्बीस हजार तीस, बिकी कितने में? तिरालीस रुपए में। तो छब्बीस हजार तीस रुपए की एक कैसेट तिरालीस रुपए में बिकी, तो कंपनी का घाटा ही घाटा है। अच्छा, मैं आपको थोड़ी बहुत यहां चीजें बता देता हूं। जैसे ये जो छब्बीस हजार है और ये तीस एक्स है, ये ऐसा क्यों है? इसको मतलब सीधा सीधा अगर तीस एक्स होता तो, जैसे कोई भी एक कंपनी है तो जो कैसेट बनाने का सामान है वो इस दाम से वेरी करता है। अब कंपनी को चलाने के लिए बिजली चाहिए, मजदूर चाहिए, चाहे कैसेट बने ना बने, एक सप्ताह में उनका दाम तो फिक्स होता है, ठीक है। तो ये छब्बीस हजार मान लेते हैं, छब्बीस हजार वो पैसे हैं जो चाहे एक भी कैसेट ना बने, जो कंपनी को खर्चा करना है वो तो करना है। जैसे मान लीजिए एक सप्ताह में उनने जीरो कैसेट बनाई, तो फिर भी कॉस्ट कितना लग गया, छब्बीस हजार। एक्स की जगह जीरो रख दो। तो अब जब कैसेट एक भी नहीं बनाई तो छब्बीस हजार कैसे लगे? मजदूर आए, उनको पैसा दिया, मशीनें चली उनकी, या मशीनों का जो चार्ज है वो लगा होगा, रेंट लगा होगा, बाकी बहुत सारी चीजें हैं। भले आप काम ना करो, मजदूर तो आएंगे, उनको पैसा देना पड़ेगा। तो ये तो कॉस्ट है। रिवेन्यू क्या है सर? तो जितनी कैसेट बेचोगे उतना ही पैसा मिलेगा। तो अब आपको यह बोला है कि कुछ मतलब एक सप्ताह में कुछ लाभ अर्जित करने के लिए मतलब कंपनी को प्रॉफिट होना चाहिए, कितनी मिनिमम कैसेट कंपनी को बेचनी पड़ेगी। तो एक सीधी सीधी बात है, यदि आपको लाभ चाहिए तो लाभ कब हो सकता है? तो लाभ तभी हो सकता है जब आपने जो भी राजस्व निकाला है उसमें से आप लागत को घटा दे, मतलब जो कमाया है उसमें से अगर लागत को घटा दे तो यह बात धनात्मक आनी चाहिए, तभी जाकर आपको लाभ होगा, वरना लाभ नहीं होना। जो आपने पैसा कमाया उसमें से लागत को घटाने पर जो बचा वही लाभ है। तो सीधी सीधी बात है, अगर लाभ होना चाहिए तो राजस्व में से लागत को घटाने पर धनात्मक मान आना चाहिए। तो तिरालीस एक्स तो राजस्व है, माइनस छब्बीस हजार प्लस तीस एक्स, ये भाई साहब धनात्मक होना चाहिए। क्या आपको ये बात क्लियर है? तो आपने इसे हल करने की कोशिश की तो तिरालीस एक्स माइनस छब्बीस हजार माइनस तीस एक्स पॉजिटिव होना चाहिए, या फिर तेरह एक्स जो है वो छब्बीस हजार से बड़ा होना चाहिए। आपने तेरह से भाग दे दिया क्योंकि धनात्मक संख्या से भाग देने पर असमीका का चिन्ह परिवर्तित नहीं होता। मतलब जो कैसेट बेची जाएगी वो 2000 से ज्यादा होनी चाहिए एक सप्ताह में। तो अपन अगर एक सप्ताह में 2000 से ज्यादा कैसेट बेची जाएगी तब जाकर कंपनी को लाभ होगा। आप इसे वेरीफाई भी कर सकते हैं कि यदि x का मान 2000 है, यदि x बराबर 2000 है तो Cx का मान कितना, मतलब लागत कितनी, तो 2000 कैसेटों की लागत कितनी हो जाएगी सर, 26000 तो ये है, ठीक है, प्लस 30 गुणा 2000, ठीक। और अगर मैं यहां पर x का मान 2000 रखूंगा तो राजस्व भी कुछ और आएगा, ठीक है, मतलब r का मान 2000 पर, तो ये मिलेगा तिरालीस गुणा दो हजार। ठीक, तो सीधी सीधी बात है, कंपनी द्वारा 2000 से ज्यादा कैसेट बेची जानी चाहिए और ये आपका आंसर है। अब 2000 से कितनी ज्यादा बेचोगे? अगर 2000 से एक बेचोगे तो अच्छी बात है, 2000 से दो बेचोगे तो अच्छी बात है, 2000 से तीन बेचोगे तो अच्छी बात है, 2000 से चार बेचोगे तो अच्छी बात है। देखो इस केस में लागत आएगी, ये तो हुआ साठ हजार और छब्बीस हजार और छियासी हजार, छियासी हजार लागत है और तिरालीस का डबल छियासी हजार मतलब छियासी हजार जो है वो राजस्व है। मतलब अगर आप 2000 कैसेट बेच देते हैं बनाकर तो जितना पैसा लगा और जितना कमाया वो बराबर है जीरो लाभ। तो 2000 से ज्यादा बेचोगे तो लाभ ज्यादा होगा। अब कितनी बेच सकते हैं 2000 से? तो 2000 से आप एक कैसेट ज्यादा बेच दो, दो कैसेट ज्यादा बेच दो, हजार कैसेट ज्यादा बेच दो, ये कंपनी के ऊपर निर्भर है। तो हमें मतलब कंपनी को कम से कम कितनी कैसेट बेचनी चाहिए? तो कम से कम 2001 कैसेट बेचनी चाहिए, ऐसा लिख सकते हैं। सो आंसर यहां पर 2000 से बड़ा है। अब यहां पर एक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट यह भी है कि आप इसको ऐसा नहीं लिख सकते कि x जो है वो 2000 से अनंत है। ऐसा हम क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि हम ऐसा तब लिखते हैं जब हम वास्तविक संख्या से के बारे में बात करते हैं। जब मैं इसको लिखता हूं तो 2000.1 भी हमारा जवाब होता है। तो क्या आप x का मान 2000.1 लिख सकते हो? क्या कोई कंपनी 2000.1 कैसेट बना सकती है? कैसेट तो 2000 होगी या 2001 होगी, दशमलव वाला तो कॉन्सेप्ट नहीं है। मतलब यहां जो x का मान है वो प्राकृत संख्या है। ये कब लगता है? जब वास्तविक संख्याएं होती है। ठीक है, तो ये वाला कॉन्सेप्ट यहां मत लगा देना। बाकी आपका आंसर जो है वो यही है कि x का मान 2000 से ज्यादा होना चाहिए। चलिए, किसी तालाब के पानी की अम्लता सामान्य तब मानी जाती है जब प्रतिदिन के तीन मापों का औसत पीएच पाठ्यांक 8.2 व 8.5 के मध्य रहता है। यदि प्रथम दो पीएच पाठ्यांक 8.41 एवं 8.35 है तो तीसरे पाठ्यांक के पीएच मान का परिसर ज्ञात कीजिए ताकि तालाब की अम्लता सामान्य रहे। मतलब क्या होता है, आपने तालाब देखे होंगे और तालाब के अंदर हम बहुत तरह की चीजें देखते हैं। मतलब कुछ लोग उसमें इंप्योरिटीज डाल देते हैं, कुछ गंद, मतलब कहीं पर कुछ पानी मिल रहा है, अच्छा मिल रहा है, खराब मिल रहा है, कहीं नदी से या कहीं नहर से पानी आ रहा है, कहीं नाले से पानी आ रहा है, तो ये सब मिला के तालाब के पानी को गंदा कर देते हैं।
तो गंदा होना मतलब पानी का जो सामान्य अपन पीएच लेते हैं, पीएच मान जो होता है वो सात लिया जाता है, उससे ज्यादा अगर है तो वो क्षार माना जाता है, कम है तो अम्ल माना जाता है। ये केमिस्ट्री का कॉन्सेप्ट है, आप लोग जानते हैं। तो अगर किसी भी तालाब का पीएच निकालने गए तो अम्लता सामान्य मानने का मतलब है कि उस पानी से कोई खतरा नहीं है। जैसे जो स्विमिंग पूल्स होते हैं जहां पर आप लोग गर्मियों में जा सकते हैं, या कहीं पर भी आप नदी में अगर तैरते हैं तो आप बेशक तैर सकते हैं, आपको कोई परेशानी नहीं है। लेकिन किसी ऐसी ऐसे तालाब में तैरना जहां पर किसी फैक्ट्री का पानी मिल रहा हो, ये, ये शरीर के लिए सही नहीं हो सकता। तो इसके लिए एक पीएच निर्धारण किया जाता है कि भाई साहब अगर इतना पीएच है तो भले वो पानी नदी का है, नहर का है या फिर कहीं फैक्ट्री का पानी है, आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो वो जो पीएच का मान आना चाहिए, तीन औसत, जो तीन मापों का औसत है वो 8.2 और 8.5 के मध्य आना चाहिए। मतलब मान लीजिए आपने सोमवार को पीएच माना, मंगलवार को मापा और बुधवार को मापा, ये जो तीन पीएच के जो माप हैं इनका जो औसत है वो 8.2 और 8.5 के मध्य आना चाहिए। अब उसके बाद भाई साहब ने क्या किया कि दो मान निकाले, ठीक है, 8.48 और 8.35। तीसरा मान आपको खुद ज्ञात करना है, जबकि आपको यह पता है कि जो पीएच या तालाब का पानी है वो सामान्य है, मतलब प्रयोग के लायक है। तो देखिए आपका जो औसत है, आपको यह बोला है, दिया गया है प्रश्न में ना, क्या दिया है कि जो औसत है, सुनने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो, जो औसत है वो 8.2 से बड़ा रह सकता है या बराबर रह सकता है और 8.5 से छोटा रह सकता है। पीएच का औसत किसका? पीएच का ना, पावर ऑफ हाइड्रोजन। ओके, उसके बाद मान लीजिए आपने दो प्रथम पीएच लिए हैं, मान लीजिए आपने पीएच नंबर लिया वन, जिसको आप कह सकते हैं वो आया है 8.48। दूसरा पीएच दो जो आया है वो आया है 8.35। मान लीजिए पीएच तीन जो है उसके बारे में आपको कोई जानकारी नहीं है। अब इन तीनों का जो औसत है क्या आप निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं सर, इन तीनों का औसत कितना आएगा? भले ही अपने को तीसरे पीएच के बारे में जानकारी नहीं है तो अपन तीसरे वाले पीएच को x मान लेते हैं। ठीक, हमें इसी के बारे में बात करनी है कि ये कितना हो सकता है। तो इनका जो औसत है वो आना चाहिए क्या, 8.48 प्लस 8.35 प्लस एक्स बटा तीन।
ठीक ठीक है। तो इसे थोड़ा सरल करके लिखोगे तो आठ दशमलव तीन और पांच जुड़ के हुए तेरह, हासिल एक, चार और तीन ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, आठ और आठ सोलह, सोलह और एक सत्रह, प्लस एक्स बटा तीन। क्या इतना क्लियर है? अड़तालीस और पैंतीस, नहीं नहीं रुको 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 रुको, सब मिस्टेक। आप पांच और तीन, पांच और तीन, आठ और तीन, तेरह, तेरह, आठ और पांच तेरह, तेरह का हासिल एक, चार और तीन सात, सात और एक आठ, और यहां पर फिर से सोलह। ठीक है, अब क्लियर है। तो ये मिला सोलह दशमलव तिरासी, सिक्सटीन पॉइंट एट थ्री। अब ये जो औसत है वो आठ दशमलव दो और आठ दशमलव पांच के मध्य रहना चाहिए, सीधी सीधी बात ऐसी है। तो आपको प्रश्नानुसार ऐसा लिखा जा सकता है कि सर आपको जो प्रश्न दिया है उसमें यह बोला है कि औसत जो है वो आठ दशमलव दो और आठ दशमलव तीन के मध्य है, मतलब आठ दशमलव दो से बड़ा या बराबर सोलह दशमलव आठ तीन प्लस एक्स बटा तीन और आठ दशमलव पांच से छोटा। ये तीन को, ये असमीका बन चुकी है, देख लो असमीका है। एक्स का मान निकालना है तो क्या आप पूरे दोनों साइड तीन का गुणा कर सकते हैं? कर सकते हैं। तीन का आठ में गुणा किया तो चौबीस, दो में गुणा किया तो छह, तो ट्वेंटी फोर पॉइंट सिक्स यहां पर मिला sixteen point eight three plus x, और यहां पर अगर अपन आठ में तीन का गुणा करेंगे तो चौबीस, पांच, जीरो दशमलव पांच में तीन का गुणा करेंगे तो एक दशमलव पांच, तो ये मिला पच्चीस दशमलव पांच। अब क्या करोगे, ये सोलह दशमलव आठ तीन को यहां भी भेजोगे तो चौबीस दशमलव छह माइनस सोलह दशमलव आठ तीन, एक्स इससे बड़ा रहना चाहिए, और पच्चीस दशमलव पांच माइनस सोलह दशमलव आठ तीन। ठीक है, अब x के मान क्या क्या आ सकते हैं वो देख लो। फाइनली सीधा सीधा लिख सकते हैं क्या, दशमलव छह में सौ से, से तो आठ तीन जाएगा नहीं, आपने यहां पर इसको 60 बनाया तो भी मतलब दशमलव सिक्सटी में से तो आठ तीन जाएगा नहीं, 160 बना दिया तो 160 में से 80 गए तो 60, फिर और तीन चले गए तो 77, तो यहां पर तो बचेगा पॉइंट सेवन सेवन। तेईस में से गए 16 तो बचे 7। एक्स का जो मान है उसके बाद 25 या 25 में से 16 जा सकते हैं, 9 बचेंगे, लेकिन समस्या है कि यहां पर 8 आ जाएगा क्योंकि दशमलव वाली भाग हटाना है। उधर गया दशमलव 15, मतलब 150 में से तिरासी गए तो 150 में से 80 गए तो 70, तिरासी के 3 चले गए तो 67।
तो x का जो मान है वो सात दशमलव सात सात से लेकर आठ दशमलव छह सात तक होना चाहिए। मतलब अगर पीएच आप तीसरी जो रीडिंग लेने गए, अगर उसका पीएच इन इन दो मानों के मध्य आया तो तालाब का जो पानी है वो प्रयोग करने लायक है। अगर नहीं आया तो आप तालाब का पानी प्रयोग नहीं कर सकते, मतलब अम्लता सामान्य नहीं है। बाकी फिर जो भी दिक्कत हो वो अलग बात है। डन है क्या? अगर इससे कम आया तो समस्या है, आठ दशमलव दो से औसत कम हो जाएगा। अगर इससे ज्यादा आया तो आठ दशमलव पांच से औसत ज्यादा हो जाएगा। तो इस तरह से इस प्रश्न का जवाब आपको करना था। ये प्रश्न नंबर आठ था ncert के प्रश्नावली छह दशमलव तीन का, एग्जाम्पलर छह दशमलव तीन वास्तव में। ये सवाल बढ़िया है। नौ प्रतिशत अम्ल वाले किसी विलयन को हल्का करने के लिए उसमें तीन प्रतिशत अम्ल वाला विलयन मिलाया जाता है। इस प्रकार प्राप्त मिश्रण में पांच प्रतिशत से अधिक एवं सात प्रतिशत से कम अम्ल होना चाहिए। नौ प्रतिशत विलयन की मात्रा यदि चार सात सौ चार सौ साठ लीटर है तो ज्ञात कीजिए कि तीन प्रतिशत वाले विलयन की कितनी मात्रा मिलाने की आवश्यकता। ये सवाल जो है वो केमिस्ट्री में भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं। मतलब दो अलग-अलग तरह के विलयन हैं, पहले में अम्ल जो है वो नौ प्रतिशत है और दूसरे में तीन प्रतिशत है, दोनों को मिलाया जाएगा। तो पहला वाला भाई तो चार सौ साठ लीटर है, दूसरा वाला कितना आए कि जो दोनों को रिजल्टेंट करने पर अम्ल का प्रतिशत है वो पांच से सात के बीच में हो जाए। अब मैं आपको सवाल बता देता हूं फिर से। जैसे मान लीजिए एक बड़ा सा टैंकर है, इस टैंकर के अंदर अम्ल है और ये जो अम्ल है ये नौ प्रतिशत है। कितना? नौ प्रतिशत, नाइन परसेंट, और इसकी मात्रा चार सौ साठ लीटर है। एक और दूसरा टंकी है जिसके बारे में अपने को ज्यादा जानकारी नहीं है, ये अम्ल है दूसरा वाला, ये तीन प्रतिशत वाला अम्ल है। मतलब ये इस अम्ल के सौ लीटर या अगर हम सौ, हाँ सौ लीटर लेते हैं तो नौ लीटर इसमें अम्ल मिलेगा। ये वाले विलयन का अगर सौ लीटर लेते हैं तो तीन लीटर अम्ल मिलेगा। इसे मान लेते हैं एसिड वन मतलब ए वन, और इसे मान लेते हैं एसिड टू, ए टू। अब इसमें से इसमें कुछ मिलाया ताकि आपके सामने अब जो अम्ल बने, बड़ा सा टैंकर, इसके अंदर जो अम्ल की मात्रा रहे प्रतिशत में, जो अम्ल का प्रतिशत रहे वो पांच से सात के बीच में रहे। देखो पांच प्रतिशत से अधिक, मतलब पांच प्रतिशत से अधिक हो, ठीक है, और दूसरा सात प्रतिशत से कम हो, तो यहां पर इसे सात प्रतिशत से कम आना है और कुछ नहीं आना।
ये आपको करके देना है इस प्रश्न में। कैसे करेंगे? देखो ऐसे करेंगे कि सबसे पहले इसे मान लेते हैं कि ये x है, कितना x लीटर। तो जब 460 लीटर में x लीटर मिलाया जाएगा तो भले ही अम्ल के बारे में कुछ जानकारी हो ना हो, 460 प्लस x जो है वो नया अम्ल बन जाएगा। मतलब इसकी मात्रा कितनी, 460 प्लस x लीटर, इतना ये 460 प्लस x लीटर ये नया अम्ल बन जाएगा। अब देखो आपको ये बोला है कि 460 का 9 प्रतिशत, x का 3 प्रतिशत, ये जो योग है वो 460 प्लस x के 5 प्रतिशत से ज्यादा और 460 प्लस x के 7 प्रतिशत से कम होना चाहिए। देख लो अगर कोई गलती यहां पर है तो। देखो यार, तो A1 का जो अम्ल है उसका 9 प्रतिशत आपको क्या निकालना है वो देखो ध्यान से, वन बाय वन बहुत अच्छे से इस सवाल को करने की कोशिश करते हैं। देखो अपन बात करते हैं A1 अम्ल के बारे में, 460 का 9 प्रतिशत जो कि होता है 460 गुणा नौ बटा सौ। किसी भी संख्या का प्रतिशत निकालने का यही तरीका है। अगर ए का बी प्रतिशत निकालना है तो क्या करते हैं, ए का बी प्रतिशत निकालने के लिए ए और बी को गुणा करके 100 से भाग दे दो, यही था, ठीक है। तो 460 का 9 प्रतिशत, एक्स का 3 प्रतिशत, क्योंकि इसके बारे में जानकारी है नहीं, तो अगर मैं A2 के बारे में बात करता हूं तो x का 3 प्रतिशत, उसका मतलब कितना, x गुणा तीन बटा सौ, ठीक। इसको अभी ऐसे ही लिखते हैं यार, इसको लिखते हैं 460 गुणा नौ बटा सौ। अभी सरल करने की कोई आवश्यकता नहीं है, यह हो जाएगा तीन एक्स बटा सौ। अब देखो वन बाय वन, अगली बात A1 प्लस A2, यहां पर आपने A1 और A2 दोनों को मिला दिया है ना। अब जब आपने A1 और A2 को मिला दिया है तो A1 A2 का टोटल वॉल्यूम, टोटल आयतन कितना हो चुका है, 460 प्लस एक्स। तो आपको मिलना है A1 में जब आपने A2 जोड़ दिया तो ये जो आयतन है वो 460 प्लस एक्स है। इसका आपको 5 प्रतिशत भी निकालना है, 7 प्रतिशत भी निकालना है। तो इसका 5 प्रतिशत कितना होगा, 460 प्लस एक्स गुणा पांच बटा सौ, ठीक है। और यहीं पर इस 460 प्लस एक्स का 7 प्रतिशत भी चाहिए, का 7 प्रतिशत जो कि है 460 प्लस एक्स गुणा सात बटा सौ।
अब आपको x का मान ज्ञात करना है। क्या क्या बोला है सवाल के हिसाब से देखो। ये जो 460 प्लस x है, इसका 5 प्रतिशत जो है इन दोनों के अम्ल से कम होना चाहिए और इन दोनों का योग सात प्रतिशत से ज्यादा होना चाहिए। ये बोला है कि जो जो प्राप्त मिश्रण है वो पांच प्रतिशत से अधिक एवं सात प्रतिशत से कम होना चाहिए। इतना ही है ना। तो ये जो दोनों को मिलाने पर जो चीज बनती है, क्या वो ऐसे लिखी जा सकती है कि 460 प्लस एक्स का जो पांच प्रतिशत है, है ना, ये प्रश्नानुसार बात कर रहा हूं मैं, ये छोटी रहनी चाहिए किससे, इन दोनों के योग से। 460 गुणा नौ बटा सौ प्लस तीन एक्स बटा सौ और यहां पर 460 प्लस एक्स गुणा सात से। इसका पांच प्रतिशत मतलब इन दोनों का योग इसके पांच प्रतिशत से ज्यादा और सात प्रतिशत से कम रहेगा, तभी तो दोनों का योग पांच से सात प्रतिशत के बीच में रहेगा, बिल्कुल रहेगा। क्या सब दूर से आप सौ से सौ काट सकते हैं? सब दूर से यहां से सौ, यहां से सौ और यहां पर भी सौ था जिनको आप काट सकते हैं। सौ से सौ कैंसिल होने पर असमीका जो है वो ऐसी बनी, देखो ध्यान से, 460 प्लस एक्स गुणा पांच, मैंने इसीलिए सौ को कहीं काटा नहीं था। 460 गुणा नौ प्लस तीन एक्स और यहां पर 460 प्लस एक्स गुणा सात। क्लियर है ना? देख लो, अभी तक कोई समस्या नहीं है। यहां पर आपको दो असमिकाएं हैं जिनको हल करना है। पहला तो इतना इतना पार्ट है, दूसरा जो पार्ट है वो इतना इतना पार्ट है। इन दोनों को आपको अलग अलग तरह हल करना पड़ेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि x यहां पर भी है और यहां पर भी है और x यहां पर भी है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो हम दो अलग अलग केस बनाते हैं, मतलब केस अलग अलग क्या, दो अलग अलग तरीके लेते हैं। पहला तरीका तो यह है कि यहां पर अगर आप लिखे तो 460 प्लस एक्स का जो पांच प्रतिशत आया था वो छोटा होना चाहिए 460 गुणा नौ प्लस तीन एक्स से, द फर्स्ट केस. दूसरा, दूसरा वाला क्या है? दूसरा वाला लगेगा यहीं से, पर आएगा एवं के साथ। एवं में क्या है कि ये जो 460 गुणा 9 प्लस तीन एक्स है, ये छोटा होना चाहिए 460 प्लस एक्स गुणा सात से। ये दो केस को अलग अलग कर लिया, ये आप चेक कर सकते हैं, सवाल को यहां पर वेरीफाई भी कर सकते हैं, इतना और इतना। अब क्या होगा, तो अब इन दोनों को अपन हल करेंगे। कैसे हल करेंगे? वैसे ही जैसे अभी तक करते आए हैं। ये तो हुआ यार 460 गुणा पांच प्लस पांच एक्स छोटा होना चाहिए 460 गुणा नौ प्लस तीन एक्स से। क्या आप लोग ये तीन एक्स को इधर ला सकते हैं, 460 गुणा पांच को वहां पहुंचा सकते हैं, पहुंचा सकते हैं। तो आपको मिलेगा पांच एक्स माइनस तीन एक्स। अपन अभी ये वाले पार्ट को हल कर रहे हैं, उस वाले को बाद में करते हैं। 460 गुणा नौ माइनस चार सौ साठ गुणा पांच। अब तीन एक्स में पांच एक्स में से तीन एक्स गए तो दो एक्स। हाँ जी, अभी 460 नौ बार है और 460 पांच बार है, यदि दोनों चले गए तो 460 गुणा चार मिल जाएगा। ऐसा ही है ना, ये चीज नौ बार है, उसमें से पांच बार चली गई तो कितनी बची, चार बार। दो से ये चार कट जाएगा, तो x का जो मान है वो 460 गुणा दो से छोटा होना चाहिए। मतलब x का जो मान है वो 460 का जो 460 का डबल छियालीस का डबल बानवे, तो 92 जीरो से छोटा होना चाहिए। अभी तो और भी कहानी है, साथ में लगेगा ये वाला केस भी एवं, मतलब दूसरी वाली असमीका ने आपका क्या बिगाड़ा है, आप गुणा कीजिए 460 गुणा नौ प्लस तीन एक्स छोटा होना चाहिए 460 गुणा सात प्लस सात एक्स से। इसे उधर पहुंचाओ, तीन एक्स को उधर पहुंचाओ, तो यहां से आपको मिलना चाहिए 460 गुणा नौ एक्स या नौ माइनस चार सौ साठ गुणा तीन, तीन नहीं सात सात सात, यहां से सात था ना, छोटा होना चाहिए सात एक्स माइनस तीन एक्स से। तो ये जो एवं वाली कहानी है, 460 नौ बार है, उसमें से सात बार चले गए तो कितने बचे, 460 गुणा दो और सात में से तीन गए तो चार एक्स। ठीक है, तो यहां पर आपके सामने मिलेगा 460 या फिर दो से चार कट जाएंगे दो एक्स, फिर एक और बार काटोगे तो आपको मिलेगा x जो है वो 230 से बड़ा होना चाहिए। सो x के दो मान है भाई साहब, पहला तो x 230 से बड़ा होना चाहिए और x 920 से छोटा होना चाहिए। अतः जो x है वो 900 या 230 से छोटा और 920 से या 230 से बड़ा या 920 से या एवं 920 से छोटा होना चाहिए, या फिर आप कितनी भी मात्रा ले सकते हैं, मतलब मात्रा जो है वो वास्तविक संख्या हो सकती है। तो यहां से आपका जवाब ये आ सकता है। इसे आप वास्तविक संख्या के रूप में निरूपित कर सकते हैं। आप 230.1 लीटर लीजिए, 230.001 लीजिए या 919.999 लीटर लीजिए, आपको जो मात्रा मिलेगी वो उतनी ही मिलेगी जितना आपको प्रश्न में बोला है। इस तरह से ये प्रश्न भी आपके सामने समाप्त होता हुआ, उम्मीद है आप इस प्रश्न को समझ चुके हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 10। किसी विलयन को 40 डिग्री एवं 45 डिग्री तापमान के बीच ही रखा रखना है। फ़ारेनहाइट पैमाने पर तापमान का परिसर ज्ञात कीजिए यदि परिवर्तन सूत्र जो है वो इतना है। मतलब सवाल ऐसा है कि एक जो तापमान है या कोई विलयन है उसका जो सेल्सियस डिग्री का तापमान है ना वो 40 डिग्री और 45 डिग्री के बीच में रखना है ऐसा। तो सेल्सियस अगर 40 डिग्री और 45 डिग्री के बीच में रहेगा तो वहां पर फ़ारेनहाइट किसके किसके बीच में रहेगा ये बताना है। जैसे इसको समझने के लिए ऐसा कर सकते हैं कि मान लीजिए y बराबर दो एक्स है, यदि x एक और दो के बीच में आएगा तो y कितना होगा, तो y इसका डबल हो जाएगा दो और चार के बीच। वैसे ही यहां पर आपको c की परिसर दी हुई है, c जो है वो 40 से 45 के बीच में है, इसका मतलब यह है कि c का परिसर दिया हुआ है। ठीक है, देखना फटाफट क्या दिया है आपको, दिया है c का परिसर, परिसर मतलब रेंज। अब c का परिसर कितना दिया है सर, तो c का परिसर हमें प्रश्न में दिया है कि c जो है वो 40 से 45 के बीच में होनी चाहिए, तो 40 डिग्री से 45 डिग्री तक। आपको क्या ज्ञात करना है, आपको ज्ञात करना है f का परिसर। देखो ध्यान से, क्या ज्ञात करना है, f का परिसर, कि f का मान कहां से कहां के बीच में होगा। तो देखो यार, पहली बात यह है कि f जो है उसे c में बदलने का सूत्र भी दिया है, ठीक है, और साथ में आपको यह क्या दिया हुआ है कि चूंकि f जो है उसे इस तरह से लिखा जा सकता है नौ बटा पांच सी प्लस बत्तीस। तो अगर आप c में नौ बटा पांच का गुणा कर दें और बत्तीस को जोड़ दे तो f बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा। अब देखो वो ये चीज कैसे करनी है, क्या जो स, या जो असमीका एक है, असमीका एक जो है उसमें आप नौ बटा पांच का गुणा कर सकते हैं क्या? हाँ कर सकते हैं, हमें क्या दिक्कत है। क्या नौ बटा पांच एक धनात्मक संख्या है? बिल्कुल एक धनात्मक संख्या है। अगर ये एक धनात्मक संख्या है तो नौ बटा पांच का गुणा करने से कहीं पर भी चिन्ह परिवर्तित नहीं होगा। मतलब यहां पर मिलेगा चालीस गुणा नौ बटा पांच और नौ बटा पांच सी और यहां पर पैंतालीस गुणा नौ बटा पांच।
क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। अगर इसको इससे काटूंगा तो 40 को 5 से काटा तो 8 बार, तो 8 नौ बहत्तर सेवेंटी टू, नौ बटा पांच सी, और ये 9 बार काटूंगा तो 81। अब देखिए आपको चाहिए nine by two C plus thirty two. अब आप क्या कीजिए, 32 को जोड़ दीजिए। क्या करेंगे, 32 को जोड़ना है, 32 को जोड़ने पर अगर मैं पूरी असमिका में 32 को जोड़ देता हूं तो यहां पर मिलेगा 72 प्लस 32, यहां पर मिलेगा nine by five C plus thirty two और 81 प्लस 32। ओके, सो देखो ध्यान से, 72 प्लस 32 मिला के हुए 104 और nine by five C plus thirty two का मतलब तो एफ है, बिल्कुल एफ है। और क्या ये मिलके 123 हो जाएंगे? नहीं नहीं, 112 हो जाए, 113 हो जाएंगे, है ना। आ, 3 और 8 और 3 11। तो यही तो एफ का मान है। आपको ये बोल रहा है कि जब सी ऐसा है तो एफ 104 और 113 के बीच में आएगा। अतः एफ का जो परिसर है, परिसर मतलब एफ का मान कहां से कहां तक हो सकता है, वो 104 से 113 तक हो सकता है। That is the final answer. इस तरह से इस असमिका का जो जवाब है आप लोग कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। एक बार देख सकते हैं, अगर कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। डन। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और इस कहानी को समाप्त करते हैं। रैखिक असामिकाओं में ये जो सवाल थे वो वास्तव में बहुत अच्छे थे और आरेख बनाना आपको आना चाहिए जब भी असमिकाओं के बारे में बात होती है। अगर आप इस वीडियो को Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने की कोशिश करें तो आपको गूगल पर लिखना होगा www.magnetbrains.com और जैसे ही वहां पर लिखेंगे आपको सीबीएसई हिंदी माध्यम को सिलेक्ट करना है। सीबीएसई के ट्वेल्व टू हिंदी जो है एक फोल्डर है, वहां पर आप कक्षा ग्यारहवीं का चयन करेंगे, आपको सीबीएसई मिल जाएगा। जैसे ही आप गणित विषय का चयन करेंगे आपको गणित विषय के ncert के जितने भी वीडियो ट्यूटोरियल है वो मिल जाएंगे। उसमें आपको बताया जाएगा कि हम क्या-क्या यहां पर हल करा रहे हैं। उसके बाद आपको यहां पर चैप्टर्स के नाम दिए रहेंगे। जिस जिस चैप्टर पे आप क्लिक करेंगे उसके सारे वीडियो आपकी लिस्ट आ जाएगी, उतने में वो चैप्टर खत्म हुआ है, उसमें उसके एमसीक्यू और चैप्टर रिवीजन भी होगा। साथ ही साथ आप जिस वीडियो पे जिस नाम पे क्लिक करेंगे उसका वीडियो चलने लग जाएगा। बहुत ही सिंपल सा मेथड है। तो आज की जो कहानी है वो इतनी है। बाकी जाने से पहले आपको बता दूं कि जो भी ये लेक्चर आपने अभी देखा, इसके अलावा जितने भी लेक्चर हम स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं वो समस्त Magnet Brains की तरफ से मुफ्त हैं। इसके लिए किसी भी व्यक्ति को कोई फीस देने की आवश्यकता नहीं है।
और ये सारे बोर्ड के लिए सही है, आप किसी भी बोर्ड से हो, ये लेक्चर आपके लिए पूरी तरह से सफिशिएंट है। बस आपको क्या करना है, अगर आपका कोई दोस्त अलग अलग राज्य में है या आपका कोई भी दोस्त आपके स्कूल में है तो उसे इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भी करवाइए और जितना ज़्यादा आप वीडियो को और चैनल को शेयर कर सकते हैं उतना कीजिए। आप सभी से मिलना मुलाकात होगी अगली कक्षा में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।